हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम मिला क्रांति और आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूं विद्युत धारा चैप्टर का फोर्थ लेक्चर, जिसमें आज हम बात करेंगे प्रतिरोधों के संयोजन के बारे में और किरचॉफ के नियम के बारे में। तो भाई आज का आपका ये सेशन बहुत ज्यादा धांसू, इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आज के सेशन में आज आप लोग पढ़ने वाले हो। तो भाई शुरू से लेकर आखिरी तक आप लोगों को बने रहना है और सारे बच्चे, ज्यादा से ज्यादा बच्चे शुरू से लेकर आखिरी तक क्लास में रहे। इसके लिए जो बच्चे आ गए हैं फटाफट लिंक शेयर कर दो अपने दोस्तों को, टेलीग्राम पर, WhatsApp पर, स्कूल ग्रुप में, ट्यूशन ग्रुप में, सब जगह शेयर कर दो, क्योंकि हम लोग बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी करेंगे और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हम लोग जो है कॉन्सेप्ट भी आज पढ़ने वाले हैं। तो भाई सारे बच्चे आ जाओ गाइस फटाफट, कहाँ हो सारे बच्चे? आ गए? Hello everyone, hello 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 बेटा, आ गए बच्चे सारे? चलो वेरी गुड, बहुत सारे बच्चे आ गए हैं। सो भाई जो बच्चे इस क्लास में नए हैं, जल्दी से हमारा ये चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकॉन हिट कर दीजिए ताकि आप लोगों को सारी क्लास की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। और जो बच्चे आ गए हो, वीडियो को फटाफट से अभी लाइक कर दो भाई, तुरंत लाइक कर दो और बिल्कुल वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करते रहो। वैसे I think बहुत सारे बच्चे हमारे पुराने हैं, लगातार हम ज-, बहुत दिनों से कुछ चैप्टर्स हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर लिया है, first second chapter, third chapter भी आप लोगों का बहुत जल्दी कवर हो जाएगा। तो don't take tension, अगर मैं हूं तो फिर टेंशन किस बात की। मैं आप लोगों को गारंटी देती हूं कि अगर आप इस क्लास को शुरू से लेकर के आखिरी तक देखोगे तो कम से कम आज की इस क्लास में ही आपका कम से कम तीन चार क्वेश्चन आपके NEET एग्जाम का पक्का हो जाएगा। बोर्ड एग्जामिनेशन में भी आपको इसके रिलेटेड थ्योरी क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल क्वेश्चन, दोनों तरह के क्वेश्चंस आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। सो गाइस कैसी चल रही है पढ़ाई लिखाई भाई, सब ठीक ठाक मजे में? क्यों भाई? देखो भाई ध्यान रखना, त्योहारों का सीजन चल रहा है, सो बहुत ज्यादा टाइम आपका जो है वेस्ट ना हो और ये समय आपका लौट करके दोबारा नहीं आएगा। देखो भाई आप जो है पैसे फिर से कमा सकते हो पर समय दोबारा आप नहीं कमा सकते, तो time is more important than money, ठीक है। बहुत ज्यादा मतलब कि कीमती है आपका समय, तो समय का ध्यान रखना। बिल्कुल सेलिब्रेशन बनता है भाई, सेलिब्रेट करना बहुत जरूरी है, पर साथ ही साथ आप लोगों को जो है अपने पढ़ाई पर भी बिल्कुल ध्यान देना ही देना है। और आप सभी बच्चों को वैसे तो मैं रक्षाबंधन की ढेर सारी शुभकामनाएं आप लोगों को देना चाहूंगी, बट साथ ही साथ आप लोगों को ध्यान रखते हुए अपने समय का बिल्कुल भी मतलब कि, आ, मतलब, आ, वेस्ट नहीं होने देना है, इस बात का आप लोगों को बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। तो भाई इसी के साथ आज का ये सेशन मैं शुरू करती हूँ। तो भाई प्रतिरोधों का संयोजन हमारा जो पहला टॉपिक आज हम पढ़ेंगे वो है प्रतिरोधों का संयोजन। हम लोगों ने जो है प्रतिरोध तथा प्रतिरोधकता के बारे में पढ़ा।
ओम का नियम भी हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है। और इनका संयोजन में दो तरह के संयोजन होते हैं, एक श्रेणी क्रम संयोजन, एक पार्श्व क्रम, या फिर इसको हम लोग समानांतर क्रम संयोजन भी बोलते हैं, ठीक है। ये पढ़ेंगे, इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल आते ही आते हैं आपके NEET के एग्जाम में, कोई भी तरह का कंपटीशन एग्जाम हो पक्का है, ठीक है। कोई भी तरह के कंपटीशन एग्जाम में पक्का आना ही आना है। किरचॉफ का नियम बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को जो है विद्युत परिपथ को जो है सॉल्व करने के लिए बहुत ज्यादा काम आने वाला है। कभी-कभी इसमें आप लोगों को काफी ज्यादा जो है कंफ्यूजन जो है साइन को लेकर के, प्लस माइनस को लेकर के क्रिएट होते हैं, तो इसलिए आपको एकदम पूरे अच्छे से ध्यान से सुनना है। किसी एक चीज को आप लोगों को फॉलो करना मैं इसमें सिखाऊंगी। हम शुरू करते हैं अच्छी क्लास, बिल्कुल बड़े ध्यान से आपको ध्यानपूर्वक सुनते जाना है। स्टार्ट करते हैं हमारा पहला टॉपिक, प्रतिरोधों का संयोजन, राइट। तो भाई हम लोगों ने ओम का नियम पढ़ा, प्रतिरोध पढ़ लिया, प्रतिरोधकता पढ़ लिया, है ना। और पिछले क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, कौन बताएगा, याद है कि नहीं? कि भाई बस मतलब एंजॉय कर रहे हो, सेलिब्रेट कर रहे हो, सेलिब्रेशन जरूरी है, बट पिछली क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा है, किसको किसको याद है, जल्दी से बताओ मेरे को, किसको किसको याद है, याद है कि नहीं? अरे भाई ऐसे काम नहीं चलेगा, याद रहना चाहिए, ठीक है। सो क्या क्या पढ़ा जल्दी से बताओ फटाफट। प्रतिरोधकता की ताप पर निर्भरता पढ़ी, कुछ हम लोगों ने न्यूमेरिकल क्वेश्चन किए, और क्या पढ़ा हम लोगों ने, जल्दी से क्विकली। गाइस ध्यान दो पढ़ाई पे, बार बार बोल रही हूँ। चलो तो भाई बिल्कुल रिवीजन आपको करते रहना है, कंटिन्यू आपको रिवीजन करना है। बिल्कुल थर्ड चैप्टर पे हम पहुंच चुके हैं ऑलरेडी, हमारा लगभग ढाई लेक्चर जो ढाई चैप्टर मतलब ढाई चैप्टर खत्म हो गया ये कह सकते हैं हम लोग। तो भाई साथ ही साथ आप लोग पीछे वाला रिवीजन करते चले जाओ। देखो गाइस, अगर आप लोग पढ़ रहे हो, पूरा न्यूमेरिकल भी अगर प्रैक्टिस कर रहे हो, मेरी बात को फॉलो कर रहे हो, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बट अगर समय समय पर आप रिवीजन नहीं कर रहे हो तो ये बहुत गंदी बात है, ठीक है। तो बिल्कुल इस चीज का ध्यान रखना है। जो भी हमारा सिलेबस कवर हो चुका है उसको आपको बकायदा रिवाइज करना है। बिल्कुल इस वीकेंड पे ठान लो कि पूरा रिवीजन करके रहेंगे मैम, और साथ ही साथ जो भी आप लोगों ने प्रैक्टिस किया उन सब चीजों का आप माइक्रो नोट्स बनाओ। बिल्कुल माइक्रो नोट्स आप लोगों का होना चाहिए इस तरीके से। मान लो कि ये जैसा एक पेज है तो इस पेज पर इतना माइक्रो नोट्स, मतलब कि पूरा आपका एक चैप्टर जो है इन दोनों साइड में करके आपका कवर होकर के पॉकेट नोट बनना चाहिए। पॉकेट में लेकर के चलो, बार बार लगातार, एक बार रिवाइज करने से भी काम नहीं चलेगा, बार बार रिवीजन करने का आपके पास समय नहीं होगा, तो ये जो पॉकेट नोट या माइक्रो नोट है ये बहुत काम आएगा। एक नजर देखोगे दिमाग में सारी चीजें घूम जाएगी। जैसे प्रतिरोध अगर हम लिखे हैं ना, तो प्रतिरोध शब्द से उसके रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में जो है घूमा झूम जाने चाहिए, ठीक है। तो इसलिए बहुत जरूरी है आपका ये पॉकेट नोट या शॉर्ट नोट। एक बार रिवाइज करने से काम नहीं चलेगा, फिर से बोल रही हूँ आपको तीन बार चार बार रिविजन करना है। इसके लिए ये जो पॉकेट नोट है ये आपका काम आएगा। एक नजर मारोगे सारी चीजें दिमाग में वापस से रिवाइज हो जाएगी, तो आपको कभी भी कुछ भी चीज रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी और एग्जाम में कभी भी आपको लोड नहीं होगा, बर्डन नहीं होगा, ठीक है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। चलो स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन जिसमें हम पढ़ेंगे प्रतिरोधों का संयोजन। तो सबसे पहले हम लोगों ने ओम के नियम में क्या पढ़ा, ओम के नियम में हम लोगों ने रिलेशन पढ़ा कि अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, एक चालक तार है उसके सिरों पर अगर हम विभवांतर लगा रहे हैं, ठीक है, तो होता क्या है कि इनके सिरों पर लगाया गया विभवांतर इस चालक तार से बहने वाली विद्युत धारा के क्या होता है, समानुपाती होता है, ठीक है। और इसके बाद हम लोगों को यहाँ से रिलेशन मिला V equals to R I, ठीक है। यहाँ से हम लोगों को प्रतिरोध के बारे में मिला, प्रतिरोध को जिसको हम लोग R से प्रदर्शित कर रहे थे, V upon I, जिसका मात्रक क्या है, ओम, है ना। अब इस प्रतिरोध को हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, तो एक प्रतिरोध को रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग इस तरीके से। कैसे? इस तरीके से हम जिगजैग जिगजैग लाइन खींचते हैं और इसके दोनों सिरों पर इस तरीके से लाइन खींच करके हम क्या करते हैं, प्रतिरोध को प्रदर्शित करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं और कैपिटल आर से दर्शाते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, प्रतिरोध। इस तरीके से एक प्रतिरोध अगर है तो हमारे पास ओम के नियम में एक विद्युत परिपथ आप लोगों ने देखा होगा कि इस तरीके से हम क्या करते हैं, ये चालक तार है हमारा, इस पर हम विभवांतर लगाते हैं, ठीक है। तो हर चालक तार में कुछ ना कुछ क्या होता है, प्रतिरोध होता है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर क्या किया, ये मेरा चालक तार, इनके दोनों सिरों पर मैंने यहाँ पर क्या लगाया, विभवांतर लगाया, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस, ठीक है। तो क्या हुई, इसमें से धारा प्रवाहित हुई। तो यहाँ से हम लोगों को क्या मिला, V equals to I R या आर आई, जो भी लिख सकते हो, या तीन रूप में इसको लिख सकते हो, I बराबर V by are, या फिर क्या लिख सकते हो, R बराबर V by I, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने ऑलरेडी बता दी थी। अब अगर हमको क्या करना हुआ, अगर हम लोगों को मान लो कि कोई भी हमारा विद्युत परिपथ है, ये क्या है हमारा विद्युत परिपथ, टेंथ क्लास में ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। अगर इस परिपथ में हम लोगों को मान लो कि ऐसी आवश्यकता पड़ी कई जगह की जहां पर हम लोगों को ज्यादा प्रतिरोध चाहिए, या ऐसी आवश्यकता हुई जहां पर हम लोगों को कम प्रतिरोध चाहिए पर हम लोग उसकी आकृति में चेंज नहीं कर सकते, तो क्या करेंगे हम उनका संयोजन। क्या करेंगे हम उनका संयोजन। संयोजन करने से क्या होता है, संयोजन करने से ये होता है कि जहां पर हम लोगों को क्या चाहिए, ज्यादा प्रतिरोध चाहिए, ठीक है, तो वहां पर हम लोग क्या करते हैं, श्रेणी क्रम में संयोजन करते हैं। श्रेणी क्रम में संयोजन का मतलब मैं आपको पूरा पूरा समझाऊंगी, ठहरो जरा, सब्र करो, ठीक है। और अगर हम लोगों को जहां पे प्रतिरोध के मान को क्या करना रहता है, कम करना रहता है, तो वहां पे हम संयोजन करते हैं समानांतर क्रम में। किस क्रम में, समानांतर क्रम में। और ये क्या होता है ये भी मैं आपको समझाऊंगी। ऑलरेडी वैसे मैंने श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम हम लोगों ने कैपेसिटर के लिए, मतलब कि हम लोगों ने धारिता के लिए जो है संधारित्र के लिए ऑलरेडी पढ़ लिया है, ठीक है। पर संधारित्र के केस में ये हो रहा था कि जहां पर हम लोगों को कम, जहां पे हम लोगों को क्या चाहिए था, संधा किसी भी संधारित्र की धारिता का मान कम चाहिए था, वहां पे हम श्रेणी क्रम में जोड़ रहे थे, और जहां पे हम लोगों को किसी भी संधारित्र की धार, धारिता का मान ज्यादा चाहिए था वहां पे हम लोग समानांतर क्रम में जोड़ रहे थे। तो ये विपरीत है एक दूसरे के, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। फिलहाल हम पढ़ रहे हैं प्रतिरोधों का संयोजन, तो आगे बढ़ते हैं हम अपने प्रतिरोधों के संयोजन में। तो प्रतिरोधों के संयोजन में मैंने आप लोगों को बताया कि जहां पर हम लोगों को ज्यादा resistance मतलब कि प्रतिरोध का मान बढ़ा करके चाहिए, वहां पे श्रेणी क्रम संयोजन, जहां पे प्रतिरोध का मान कम चाहिए वहां पे हम क्या करते हैं, समानांतर क्रम संयोजन करते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर यह देखा कि इस किसी भी विद्युत परिपथ में, क्या किसी भी विद्युत परिपथ में हम लोगों को ज्यादा प्रतिरोध या कम प्रतिरोध के लिए हम उनको क्या करते हैं, एक सिस्टम में जोड़ते हैं। दो तरीके से जोड़ सकते हैं, जिसमें हमारा पहला संयोजन है, क्या पहला संयोजन है हमारा श्रेणी क्रम है कि नहीं, पहला हमारा क्या है, श्रेणी क्रम संयोजन, और दूसरा हमारा क्या है, समानांतर क्रम संयोजन। अब वन बाय वन हम दोनों को एक एक करके जो है सीखते जाएंगे, ठीक है। संधारित संधारित्र के लिए तो हम लोगों ने देख लिया था, प्रतिरोध के लिए आज हम सीखते जाएंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, श्रेणी क्रम संयोजन की, ठीक है। तो श्रेणी क्रम संयोजन, श्रेणी का मतलब होता है सीक्वेंस में, सीरीज, एक के बाद एक, ठीक है। क्या होता है श्रेणी का मतलब, एक के बाद एक, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं क्या, सीरीज कनेक्शन। क्या बोलते हैं, सीरीज कनेक्शन। आप लोगों ने गणित में भी पढ़ा होगा सीरीज के बारे में, एप्टीट्यूड से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आप लोगों के सीरीज के रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो सीरीज किसको बोलते हैं, एक के बाद एक। जैसे कि मान लो कि आपको स्कूल में एक क्यू में खड़ा करा दिया जाए, एक लाइन में खड़ा करा दिया जाए, इसका मतलब क्या है, आप एक सीरीज में खड़े हुए हो। मतलब कि मान लो कि अंजलि, ममता, नंदनी सब क्या है, एक के पीछे एक खड़े हुए हैं। तो क्या होगा, जैसे कि मेरे सामने मान लो नंदनी खड़ी हुई है, तो सर, नंदनी का सर और मेरा चेहरा है ना, एक दूसरे के आमने सामने होगा। नंदिनी का सर और मेरा चेहरा एक दूसरे के आमने सामने, और मेरे पीछे चलो ममता चली गई तो क्या हो जाएगा, ममता का जो चेहरा है वो मेरे सर के सामने होगा। तो इस तरीके से एक के बाद एक खड़े होते हैं। अब जब प्रतिरोध की बात करूं तो प्रतिरोध के केस में क्या होता है, प्रतिरोध के केस में इस तरीके से मतलब हम क्या करते हैं, जैसे कि मान लो कि मैं यहाँ पर तीन प्रतिरोध ले रही हूँ, ठीक है। क्या कर रही हूँ यहाँ पे मैं, जैसे कि यहाँ पे मैं तीन प्रतिरोध ली, ठीक है। ये हो गया हमारा तीन प्रतिरोध, जिसमें से मैं मान लो इसको नाम देती हूँ ए बी, ठीक है। ये वाले प्रतिरोध का नाम देती हूँ मैं बी सी, और ये वाला क्या है, सी डी, ठीक है। तो इसको अगर हम लोगों को श्रेणी या फिर सीरीज में जोड़ना है तो श्रेणी या फिर सीरीज में जोड़ने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ये मान लो हमारा पहला प्रतिरोध आर वन, दूसरा हमारा are to और तीसरा हमारा आर थ्री प्रतिरोध। तो पहला वाला जो प्रतिरोध है, पहले वाले प्रतिरोध का दूसरा सिरा मतलब कि बी, पहले वाले प्रतिरोध का दूसरा सिरा और दूसरे वाले प्रतिरोध का पहला सिरा, इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से कनेक्ट करेंगे। तो ये कनेक्शन क्या कहलाया, ये जो संयोजन है वो श्रेणी क्रम या सीरीज कनेक्शन कहलाया। ठीक इसी प्रकार जो हमारा दूसरा प्रतिरोध है उसका दूसरा सिरा, दूसरे प्रतिरोध का दूसरा सिरा तीसरे प्रतिरोध के पहले सिरे से अगर कनेक्टेड है, ठीक है, जुड़ा हुआ है, तो ये संयोजन क्या कहलाया, श्रेणी क्रम। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर तीन प्रतिरोध को जोड़ा। आप चाहो तो इसी तरीके से क्या कर सकते हो, आप चाहो तो इसी तरीके से एन संख्या में सारे प्रतिरोध को क्या कर सकते हो, एन संख्या में जो प्रतिरोध है उनको जोड़ सकते हो, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, श्रेणी क्रम संयोजन कहलाएगा, ठीक है। अब श्रेणी क्रम संयोजन में हम लोगों को करना क्या होता है, इसका अगर हम लोगों को कुल प्रतिरोध निकालना है, क्या करना है, अगर कुल प्रतिरोध निकालना है तो उसको हम लोग नाम देते हैं क्या, तुल्य प्रतिरोध। क्या बोलते हैं बेटा, तुल्य प्रतिरोध। हो सकता है कि नया वर्ड आप लोगों ने वैसे धारिता में तुल्य धारिता पढ़ी थी, इसको अंग्रेजी में इक्विवेलेंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंट। तो इसको आर इक्विवेलेंट इस तरीके से लिखा जाता है, आर इक्विवेलेंट, ठीक है, समझ में आया। अब जाहिर सी बात है कि इस तरीके से अगर संयोजन होगा, ठीक है, तो वहां पर अगर हम लोग क्या करेंगे, वहां पर हम क्या करेंगे, इनके सिरों पर विभवांतर लगाएंगे। अगर क्या करेंगे, अगर इनके सिरों पर अगर हम विभवांतर लगाएंगे, विभवांतर लगाने से ही मान लो कि क्या होगी, हमारी विद्युत धारा प्रवाहित होगी। जैसे कि मैं पहले तीन के लिए आपको समझाती हूँ, ठीक है, पहले क्या करती हूँ, तीन के लिए समझाती हूँ। यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया, एक वी विभवांतर आरोपित किया। वी विभवांतर आरोपित करने से हुआ क्या, यहाँ पर आ, इस चालक तार में क्या हुई, आई धारा प्रवाहित हुई, आई धारा प्रवाहित हुई, ठीक है। तो मान लो कि जो पहला प्रतिरोध है, ठीक है, पहला प्रतिरोध, इसके सापेक्ष विभव क्या होगा, दूसरे प्रतिरोध इसके सापेक्ष विभव क्या होगा, तीसरे प्रतिरोध इसके सापेक्ष विभव क्या होगा। तो जाहिर सी बात है कि जैसे कि मैंने वी विभवांतर लगाया और इस चालक तार में क्या हुआ, सीरीज कनेक्शन में जुड़े होने के कारण समान धारा प्रवाहित होगी जो कि आई धारा होगी, परंतु यहाँ पर प्रत्येक प्रतिरोध के सापेक्ष विभवांतर अलग अलग होगा, है ना। क्यों होगा, क्योंकि जैसे कि यहाँ पर इस विभवांतर इस इसमें जो है आई धारा प्रवाहित हुई, ठीक है, तो इनके सापेक्ष जो विभवांतर है वो क्या होगा, we one होगा, और ओम के नियम से ये क्या होगा, वी वन बराबर I R one, V one बराबर क्या होगा, I R one. ठीक इसी प्रकार यहाँ पर भी क्या होगी, आई धारा प्रवाहित होगी और are to के सापेक्ष जो विभव होगा वो are to प्रतिरोध के कारण आई धारा प्रवाहित होने से होगा, तो इसके सापेक्ष विभव क्या होगा, I R to. इसी तरीके से सिमिलरली इसी प्रकार क्या होगा, तीसरे प्रतिरोध के लिए we three बराबर क्या हो जाएगा, I R three. Clear है सभी को? यस या नो, जल्दी से बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट है, आना ही आना है, न्यूमेरिकल्स आएंगे, थ्योरी भी पूछ सकता है बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो इस तरीके से तीन विभव मिले यहाँ पर तीनों प्रतिरोध के सापेक्ष, ठीक है। और ये जो तीन विभव है वो क्या है, ये जो तीन विभव है वो योग है, बीजगणितीय योग है जो विभवांतर हम यहाँ पर लगा रहे हैं जिसके बराबर है कैपिटल वी के बराबर, जो विभवांतर हम लोगों ने यहाँ पर लगाया इस वी के बराबर। सभी को क्लियर है ये? सभी को क्लियर है? और ये जो V1 बराबर I R one, V two बराबर I R two, V three बराबर I R three, ये हमको कहाँ से मिला? ये हम लोगों को मिला ओम के नियम से। कहाँ से मिला? ओम के नियम से। समझ में आया? सभी को क्लियर है? ठीक है। सो यहाँ पर अगर आप लोगों को डेरिवेशन लिखना है तो इस चीज को आप लोगों को जैसे V1, V2, V3 तो ये लिखा है, ये हमारा क्या हो गया, इक्वेशन वन हो गया। ठीक है, इसी के साथ आप लोग लिख सकते हो कि ओम के नियम अनुसार लिख लो यहाँ पे, ओम के नियम अनुसार V1 बराबर हमारा I R one होगा, V2 बराबर हमारा I R to होगा, और क्या होगा, V3 बराबर V3 बराबर I R three होगा। ठीक है, और क्या होगा, V बराबर I R, क्या होगा, V बराबर I R, ये जो R है वो क्या है, तुल्य प्रतिरोध है, इन तीनों का तुल्य प्रतिरोध। ठीक है, ये इन तीनों का क्या है, तुल्य प्रतिरोध, जिसको हम लोग क्या लिखते हैं, आर इक्विवेलेंट से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये चारों वैल्यू को हम लोग समीकरण एक में रख देंगे, तो समीकरण एक में रखने से क्या हो जाएगा, फिर से लिख देती हूं यहां पर, I R one I R two plus I R three, और यहाँ पे हो जाएगा क्या, I R तुल्य प्रतिरोध या फिर आर इक्विवेलेंट, जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो। आप देख सकते हो कि यहाँ से क्या हो रहा है, आई जो है वो कॉमन हो रहा है, आई कॉमन हो रहा है, जिससे ब्रैकेट में R one plus R two plus R three आ गया। यहाँ पे क्या आ गया, I R तुल्य, और यहाँ से क्या हो जाएगा, आई और आई कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ से आर तुल्य बराबर R one plus R two plus R three, ये किसके लिए हो गया, श्रेणी क्रम संयोजन के लिए हो गया। तीन प्रतिरोध अगर हम लोगों ने लिया तो किसके लिए हो गया, श्रेणी संयोजन के लिए। ठीक है, पर हो सकता है संयोजन में कितने भी प्रतिरोध हो सकते हैं। ठीक है, अनंत प्रतिरोध भी हो सकते हैं, इनफाइनाइट प्रतिरोध का भी न्यूमेरिकल जो है आता है, एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, फिलहाल मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देती हूँ कि अगर एन संख्या में हुए संयोजन में, ठीक है, कैसे हुए, एन संख्या में हुए, ये आर वन प्लस ये प्लस नहीं, ये are to are three और ये डैश डैश डैश, ये बिल्कुल आर एन, एन संख्या में हो गए। ठीक, तो यहाँ पे इस तरीके से प्रतिरोधों का संयोजन रहा। इसके सापेक्ष अगर हम विभव लगाते हैं वी, ठीक है, और यहाँ पे हम लोगों को अगर तुल्य प्रतिरोध चाहिए तो यहाँ पर आर तुल्य क्या हो जाएगा, आर तुल्य यहाँ पे श्रेणी क्रम में हो जाएगा R one plus R two plus R three plus dash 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 R N, ठीक है, एन संख्या में ये क्या हो गया, श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध हो गया, ठीक है। तो अगर आप लोगों को ज्यादातर जो है तुल्य प्रतिरोध निकालने के न्यूमेरिकल्स आते हैं, एक दो न्यूमेरिकल्स हम आज क्लास में भी सॉल्व करेंगे, तो बिल्कुल आप लोगों को श्रेणी क्रम में तो बहुत आसान होगा, क्योंकि यहाँ पर सिंपल है, बीजगणितीय योग है, ठीक है, आ, इसलिए कोई भी ज्यादा बहुत ज्यादा परेशानी नहीं है, ठीक है। बट श्रेणी और समानांतर को मिला करके भी कभी-कभी विद्युत परिपथ आते हैं और एन संख्या में या फिर अनंत संख्या में भी वहां पर देते हैं, तो ऐसे जगह में द्विपद प्रमेय का जो है प्रयोग करा जाएगा। तो बेहतर होगा कि आज की क्लास के बाद आप लोगों के जो गणित का द्विपद प्रमेय का जो सूत्र है वो सूत्र भी आप लोग जरूर जो है एक बार रिवाइज कर लेना। आ, जहां पर आप लोग ये लिखोगे वहां पर जो है एक दो जो इंपॉर्टेंट सूत्र है उनको आप लिख भी लेना, ताकि वो जो है आप लोगों को काम आए, ठीक है। और इसके अलावा अनंत प्रतिरोध का जो कॉम्बिनेशन होता है, विद्युत परिपथ होता है, उसको सॉल्व करने का भी तरीका होता है, पॉसिबली आज मैं आप लोगों को बताऊंगी, नहीं तो आप लोगों को खुद से जो है ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो है इन प्रतिरोधों के संयोजन में ट्राई करना ही है, ठीक है। तो ये तो हम लोगों ने श्रेणी क्रम के लिए जो है सॉल्व कर लिया। कुछ थ्योरी अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, मैं बिल्कुल साइड हो जाती हूँ, जो भी मैंने बताया वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है। श्रेणी क्रम में जुड़े हुए प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध सभी जोड़े गए प्रतिरोधों के योग के बराबर होता है। श्रेणी क्रम में तुल्य प्रतिरोध संयोजन में प्रयुक्त अधिकतम प्रतिरोध, मतलब कि अगर आपको प्रतिरोध बढ़ाना होता है तो हम क्या करते हैं, अगर प्रतिरोध बढ़ाना होता है तो हम श्रेणी क्रम में संयोजन करते हैं। सभी प्रतिरोधों से प्रवाहित धारा क्या होती है, समान होती है, मतलब हर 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 प्रतिरोध में कितनी धारा प्रवाहित होगी, आई धारा ही प्रवाहित होगी, जबकि क्या होगा, विभवांतर जो है अलग अलग होगा। तो यही सारी चीजें मैंने आप लोगों को पढ़ाते समय बताई थी, जो आप नोट कर सकते हैं, या फिर भाई स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो। बिल्कुल मैं साइड हो रही हूँ जल्दी से quickly. Okay, so I hope कि आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम बात करेंगे पार्श्व क्रम संयोजन या फिर समानांतर क्रम संयोजन की। तो भाई समझ आ रहा है कि नहीं? देखो अभी तो बहुत आसान था श्रेणी क्रम वाला, पार्श्व क्रम में कैलकुलेशन थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा, है ना, क्योंकि वहां पर आप लोगों को ज्यादातर एलसीएम इस्तेमाल करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा। सो कैलकुलेशन थोड़ा डिफिकल्ट होगा, कॉन्सेप्ट तो ऑफ कोर्स इजी ही है, ठीक है। बस अब इसका कनेक्शन आप लोगों को समझना है। जैसे कि वहां पे मैंने एक प्रतिरोध, बहुत सारे प्रतिरोध लिए, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर समानांतर क्रम संयोजन के लिए भी मैं यहाँ पर तीन प्रतिरोध पहले लेती हूँ, ठीक है। एन संख्या में भी हम लोग देखेंगे, पर पहले हम तीन ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये क्या है, ये वाला जो है पहला सिरा है, सारे प्रतिरोधों का क्या है, पहला सिरा, और जो राइट साइड में है ये सारे प्रतिरोधों का दूसरा सिरा है।
अब जब हम लोग इस तरीके से समानांतर क्रम में जोड़ते हैं तो हम लोग करते क्या है, सबके पहले सिरे को जो है एक साथ कनेक्ट करते हैं इस तरीके से, और सबके दूसरे सिरे को क्या करते हैं, एक साथ कनेक्ट करते हैं। इनको ए और बी नाम दे देते हैं। अब होगा क्या, हम लोगों को करना क्या होगा, क्योंकि हम लोगों को विद्युत धारा प्रवाहित करनी है, तो ये ए और बी मतलब कि सभी प्रतिरोधों के पहले सिरे को एक साथ जोड़ के और दूसरे सिरे को एक साथ जोड़ करके, ये जो ए और बी है क्या है, इनका दो सिरा है और हमको क्या करना होता है, दो सिरों के सापेक्ष हम लोगों को विभवांतर लगाना होता है। तो यहाँ पर अगर हम क्या कर रहे हैं, वी विभवांतर लगा रहे हैं इस तरीके से प्लस और माइनस, तो क्या होगी, इस विद्युत परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होगी। तो जब यहाँ पर विद्युत धारा प्रवाहित होगी तो यहाँ पर ध्यान दो कि यहाँ पर इस तरीके से विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, यहाँ पर इस तरीके से विद्युत धारा आ रही है, ठीक है। पर देखो अब होगा क्या, यहाँ पे देखो थोड़ा सा अलग होगा। अब यहाँ पर ये जो सिरा है इस हिस्से से तीन तार जा रहे हैं, क्या जा रहे हैं, तीन तार जा रहे हैं, ठीक है। पहले क्या था, एक ही तार था, एक ही तार में इस तरीके से लाइन से जो है इस तरीके से कनेक्टेड था, तो हो क्या रहा था, सभी प्रतिरोधों में एक समान विद्युत धारा प्रवाहित हो रही थी, जबकि विभवांतर क्या थे, विभवांतर सभी प्रतिरोधों के सापेक्ष अलग अलग थे। परंतु यहाँ पर सीन क्या हो रहा है, यहाँ पर सीन ये हो रहा है कि यहाँ पे तार जो है तीन भाग में डिवाइड हो रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पे जो विद्युत धारा है ये भी क्या होगी, तीन भाग में बटेगी, ठीक है। क्या होगी, तीन भाग में बटेगी, डिवाइड होगी। उसके प्रतिरोध का मान कितना है उस पर निर्भर करेगा कि कौन से भाग में कौन, मतलब कितनी विद्युत धारा जाएगी। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रांच या फिर शाखा बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, ब्रांच या फिर शाखा बोलते हैं। अब यहाँ पे जैसे प्रतिरोध आर वन, are to और आर थ्री है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे विद्युत धारा तो बढ़ रही है क्योंकि समानांतर है ये, इस तरीके से विभव यहाँ पर सापेक्ष विभवांतर हम लोग कैपिटल वी लगा रहे हैं, ठीक है। तो इन सभी के सापेक्ष आर वन, are to और आर थ्री के सापेक्ष जो विभव है आप लोगों का वो क्या होगा, विभव या विभवांतर बोल सकते हो, ये जो है आप लोगों का वी ही होगा। मतलब यहाँ पर विभव समान और धारा अलग अलग होंगे। इसके पहले क्या हो रहे थे, धारा समान थी और विभव अलग अलग थे, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे विभव समान है और धारा क्या है, तीनों शाखाओं में अलग अलग धाराएं बहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर पार्श्वक्रम संयोजन में जब हम लोग या फिर समानांतर संयोजन में, इसको क्या बोलते हैं, समानांतर, ठीक है। तो ऐसे संयोजन में जब हम लोग तुल्य प्रतिरोध अगर हम लोगों को कैलकुलेट करना हुआ, ठीक है, तो होगा क्या, यहाँ पर विद्युत धारा का योग हो रहा है, मतलब I बराबर I one I two plus I three, ठीक है। तो यहां से हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है, यहां से हम लोग सॉल्व करेंगे। इसको मैं मिटा रही हूं, ये जस्ट मैंने समझाने के लिए कंपैरिजन के पर्पज से यहां पर बनाया था। सभी को क्लियर है, समझ में आ रहा है? अब आगे क्या करना है कौन बताएगा, आगे क्या करना है हमको, कोई गेस कर सकता है आगे क्या करना है? हाँ भाई, क्या करना है, ओम का नियम लगाना है। तो ओम के नियम से यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे I one बराबर देखो क्या होता है, V बराबर I R, आई बराबर वी बटे आर, ठीक है। तो यहाँ पे I one बराबर क्या हो जाएगा, वी बटे आर वन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई टू बराबर वी बटे are to, I three बराबर वी बटे आर थ्री। लिख लेते हैं यहाँ पे ओम के नियमानुसार लिखो पहले, यहाँ पर आधा अधूरा मत लिखना, पूरा पूरा लिखना। आई बराबर V by R, I one बराबर V by R one, I two बराबर V by are to और I three बराबर V by are three, ठीक है। इस तरीके से होगा, समझ आया ओम के नियम से, ठीक। अब हम क्या करेंगे, इन चारों का मान, इन चारों का मान हम रखेंगे, इसको समीकरण एक मान लेते हैं। समीकरण एक में इन चारों का हम मान रखेंगे। रख दो भाई फटाफट, इतना सरल इतना इजी, दसवीं कक्षा में भी आप पढ़ के ही आए हो। मेन आप लोगों को न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करना होगा, तो ज्यादा समय नहीं लेंगे हम, इसको क्विकली कवर करेंगे। यहाँ पे हो जाएगा क्या, we by are बराबर V by R one plus V by R two plus V by R three, है ना। अब यहाँ पे हम कॉमन निकालेंगे तो we by are इधर रहेगा, ये जो है वो क्या है, तुल्य प्रतिरोध है, ठीक है। ये क्या है आप लोगों का, तुल्य प्रतिरोध है। अब यहाँ क्या हो जाएगा, v common निकल जाएगा, ब्रैकेट में आ जाएगा एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री, है कि नहीं भाई। अब यहाँ पे होगा क्या, आगे आगे होगा v और v cancel हो जाएगा और आपका यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध आ जाएगा क्या, एक बटे आर तुल्य बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे आर थ्री। देखो हर चीज यहाँ पर बटे में है, इसीलिए मैंने कहा था कि यहाँ पर थोड़ा सा कैलकुलेशन जो है आप लोगों का डिफिकल्ट होना होगा आगे जब आप न्यूमेरिकल करोगे, तो इसके लिए आप लोगों को एलसीएम वगैरह निकालने के लिए बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो थोड़ा बहुत एलसीएम का भी प्रैक्टिस आप वापस से कर लेना, देख लेना, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का तीन प्रतिरोध के लिए अगर समानांतर क्रम में हम तुल्य धारिता निकाल रहे हैं उसके लिए सूत्र। अगर हमको करना, हाँ एक चीज और सुन लो यहाँ पे, क्या कि भाई यहाँ पर देखो बटे में है सारी चीजें, तो यहाँ पर जो तुल्य प्रतिरोध का मान हम लोगों को मिलेगा ना, वो हम लोगों को घट के मिलेगा। क्या होगा, घट के मिलेगा। इसका मतलब क्या हो गया, समानांतर क्रम संयोजन का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम लोगों को प्रतिरोधों का मान कम करना हो, ठीक है। तुल्य प्रतिरोध का मान अगर हमको कम चाहिए तब हम लोग क्या करते हैं, समानांतर क्रम संयोजन करते हैं। अब जैसे कि यहाँ पर जैसे मान लो कि क्या है, एन संख्या में जो प्रतिरोध है वो क्या है आप लोगों के, एन संख्या में प्रतिरोध है, ठीक है। इस तरीके से मैं डैश डैश कर दे रही हूँ, यहाँ पे nth प्रतिरोध जोड़ दे रही हूँ मैं, ये है आपका आर एन, और यहाँ पर ऊपर के प्रतिरोध R one, R two, R three और आर फोर, इस तरीके से आर एन, ठीक है। एन संख्या में है, अगर आप लोगों को तुल्य प्रतिरोध निकालना है तो यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध क्या लिखोगे, आर तुल्य बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are two plus एक बटे R three plus dash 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 एक बटे आर एन. कैलकुलेशन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। और यहाँ पर आप लोगों को जैसे कि श्रेय मतलब जो द्विपद प्रमेय या फिर श्रेणी संयोजन सीरीज सॉल्व करोगे ना, तो वहां पर आप लोगों को थोड़ा सा मैथमेटिक्स इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इस चीज के लिए आप लोगों को रेडी रहना है, प्रैक्टिस होनी चाहिए, मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस आप लोगों की अच्छी से होनी चाहिए, ठीक है। तो ये तो आप लोगों का श्रेणी क्रम संयोजन और समानांतर क्रम संयोजन यहाँ पर कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसकी थ्योरी अगर लिखना चाहो समानांतर क्रम संयोजन की तो आप थ्योरी नोट कर सकते हो। समानांतर संयोजन में जोड़े गए प्रतिरोधों के तुल्य प्रतिरोध व्युत्क्रम पृथक पृथक प्रतिरोधों के व्युत्क्रम योग के बराबर होते हैं, ठीक है। मतलब कि क्या बोल रहा है कि तुल्य प्रतिरोध का जो व्युत्क्रम है वो पृथक पृथक प्रतिरोधों के व्युत्क्रम के योग के बराबर होते हैं, ये कह रहा है, ठीक है, ओके। न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त होता है जोड़ने से, कम हो जाता है प्रतिरोध का मान। तीनों शाखाओं में अलग अलग धारा प्रवाहित होती है, धारा अलग अलग होती है I one, I to और I three, जबकि क्या होता है विभव एक समान होता है, विभवांतर समान होता है। ये हमारे समानांतर क्रम संयोजन के लिए है, नोट डाउन कर सकते हो, क्विकली स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके गाइस, ले लिया स्क्रीनशॉट, वेरी गुड। चलो तो यहाँ पर श्रेणी और समानांतर दोनों का यहाँ पर जो है कंक्लूजन लिखा हुआ है। श्रेणी में समान धारा और समानांतर में क्या होगा, समानांतर में क्या होगा, समान विभवांतर। श्रेणी में क्या होता है, प्रत्येक प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर अलग अलग होता है और इसके प्रतिरोध के क्या होता है, अनुत्क्रमानुपाती होता है। इसमें क्या होती है, समानांतर में प्रवाहित धारा जो है अलग अलग होती है और प्रतिरोध के क्या होती है, समानुपाती ना होकर यहाँ पे व्युत्क्रमानुपाती होती है, ठीक है। क्या होती है, व्युत्क्रमानुपाती। श्रेणी क्रम संयोजन में जो कुल प्रतिरोध या तुल्य प्रतिरोध है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, जबकि समानांतर क्रम संयोजन में जो तुल्य प्रतिरोध है वो क्या हो जाता है, घट जाता है। कंक्लूजन है ये, ठीक है, नोट कर लो फटाफट से। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी। देखो भाई, जब आप लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे एग्जाम में, इसके रिलेटेड आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे, तो जब आप लोगों को मान लो कि दो, दो, दो जो प्रतिरोध है वो इस तरीके से अगर आप लोगों को समानांतर क्रम में दिए हुए हैं, ठीक है, और इनका अगर आप लोगों को क्या करना है, तुल्य प्रतिरोध निकालना है, तो हमेशा याद रखना कि इनका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। जैसे आर इक्विवेलेंट लिख रही हूँ तो ये हो जाएगा क्या, एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to, ठीक है, इस तरीके से। तो होता क्या है कि हम लोगों को मतलब यहाँ पर जो है टाइम लगेगा अगर ऐसे सॉल्व करेंगे, इसको ध्यान रखना। अगर इसको सॉल्व करोगे तो होगा क्या, ये एक बटे आर इक्विवेलेंट बराबर क्या होगा, यहाँ नीचे लिख देती हूँ, एक बटे एक बटे आर इक्विवेलेंट बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एलसीएम लोगे तो R one into R two, ये हो जाएगा क्या R two plus R one. तो यहाँ पे आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है क्या आर इक्विवेलेंट बराबर इसको पलट दोगे तो क्या हो जाएगा R one into R two upon R one plus R two, ये आप लोगों को हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आप नोट कर सकते हो, ध्यान रखना है करके। और इंपॉर्टेंट चीज, अगर यहाँ पर इस तरीके से प्रतिरोध दिए हुए हैं, अगर इनकी वैल्यू समान हो, जैसे ये आर है, ये आर है, ठीक है, तो जब भी हम लोग इनका समानांतर क्रम सॉल्व करते हैं तो इनका जो तुल्य है ना आर इक्विवेलेंट, वो क्या हो जाता है, आर बाई टू हो जाता है। जैसे मान लो कि यहाँ पर तीसरा प्रतिरोध भी हम जोड़ दिए आर, तो यहाँ पे इनका तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, आर बाई थ्री हो जाएगा। सॉल्व करके देख लेना आप लोग, जैसे कि एक बटे आर प्लस एक बटे आर किए तो ये क्या हो जाएगा, आर का वर्ग और ये आर प्लस आर ये टू आर हो जाएगा, और इसको पलट दोगे तो क्या हो जाएगा, इसको पलट दोगे तो आर का वर्ग बटे टू आर, ये आर और आर कट जाएगा और आर बाई टू आ जाएगा। करके देख लेना ट्राई, अभी मैं बहुत फास्ट आप लोगों को बता रही हूँ, बट ये चीज होता ही होता है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, ठीक है। अब जैसे कि मान लो आर के जगह कोई वैल्यू हुई, आर के जगह क्या हुई, कोई वैल्यू, जैसे कि मान लो कि क्या है, छह है, छह ओम और छह ओम, ठीक है। तो आप याद रखना कि समानांतर क्रम में अगर मैं इनका इक्विवेलेंट निकाले निकालूंगा या निकालूंगी, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, मतलब इनका इक्विवेलेंट जो है वो तीन ओम आएगा अगर एक जैसा मान रहा तो, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखना है न्यूमेरिकल सॉल्व करते समय, ठीक है। ये चीज आपने ध्यान रख लिया, ठीक। एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, एक और इंपॉर्टेंट चीज हम यहाँ पे बात करते हैं, चलो मैं यहाँ पे बता देती हूँ। नेक्स्ट टॉपिक हम लोगों को किरचॉफ का नियम पढ़ना है, पर यहाँ पे ध्यान रख लो। जैसे कि मान लो इस तरीके से आप लोगों को कोई कनेक्शन दिया हुआ है, ठीक है, इसका इस तरीके से कोई कनेक्शन दिया हुआ है और यहाँ पर ये वैल्यूज अगर सेम है, ये वैल्यूज अगर सेम है और यहाँ पे बीच में भी कोई इस तरीके से दिया हुआ है जिसका वैल्यू भी आर ही है, ठीक है, इस तरीके से कोई कनेक्शन दिया होगा, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये जो आमने सामने वाले प्रतिरोध है ना, इनका मान क्योंकि समान है, इस वजह से होगा क्या, यहाँ पर जो बीच में प्रतिरोध है ना, इससे बहने वाली धारा जो है वो क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। जब भी आप लोग तुल्य प्रतिरोध सॉल्व करोगे तो इस तरीके के आप लोगों को मिलेंगे वहां पर न्यूमेरिकल्स, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, ध्यान रखना है। इसमें क्या होगा, यहाँ पे बीच से अगर जो है बीच से बहने वाली धारा अगर जो है जीरो हो जाएगी तो यहाँ पे प्रतिरोध आप लोगों को सॉल्व जो करना होगा, मान लो यहाँ पे ए और बी टर्मिनल आप लोगों का ये है, ठीक है, तो होगा क्या, ये और ये आप लोगों का जो है श्रेणी क्रम में आ गया, ये और ये, ये श्रेणी क्रम में हो गया। जब ये श्रेणी क्रम आप सॉल्व कर लोगे तो आप लोगों को जो मिलेगा बचा वाला, ठीक है, तो वो जो है आपस में किसमें आ जाएगा, समानांतर क्रम में। और ये ए और बी है तो ए और बी के सापेक्ष आप लोग तुल्य प्रतिरोध कैलकुलेट कर सकते हो। आर इक्विवेलेंट कैलकुलेट करने के लिए इसको जो है आप लोगों को श्रेणी क्रम सॉल्व करने के बाद इन दोनों, ये दो आपस में जो है इनका जो तुल्य है, इन दोनों का तुल्य और इन दोनों का तुल्य आपस में समानांतर में आ जाएगा। तो समानांतर में सॉल्व करने से ए और बी के सापेक्ष आप लोगों को क्या मिल जाएगा, प्रतिरोध मिल जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जो आप लोगों को जो है ध्यान में रखने हैं। अगर और कुछ फैक्ट रिलेटेड को फैक्ट्स अगर मुझे मिलेंगे न्यूमेरिकल करवाते समय तो वैसे भी मैं आप लोगों को बता दूंगी, पर इन चीजों का ध्यान रखना है, आता ही आता है एग्जाम में। और जनरली आप लोगों को इस तरीके के क्वेश्चंस भी देखे दी, दिए जाएंगे, जैसे कि मान लो कि यहाँ पे वन ओम है, यहाँ पे वन ओम है, ठीक है। अब ये जो है ये कनेक्शन बार बार रिपीट हो रहा है, one ohm one ohm one ohm one ohm, मतलब कि यही चीज बार बार रिपीट हो रही है, ये वाला जो हिस्सा है, ठीक है, ये जो है अनंत तक के रिपीट हो रहा है। इस रिलेटेड क्वेश्चंस भी आते हैं आप लोगों को। जब इस तरीके से बार बार रिपीटेड कनेक्शंस आते हैं तो होता क्या है, हमको यहाँ पर जो है आर इक्विवेलेंट इसके इस टर्मिनल के सापेक्ष, मतलब ए और बी के सापेक्ष हम लोगों को यहाँ पे ज्ञात करने के लिए क्वेश्चन एग्जाम में आता है। तो वहां पे क्या करोगे आप, आप जो बचे हुए हिस्से जो है इनको क्या कर सकते हो, बचे पहला हिस्सा को एज it is लिख लो, वन ओम और वन ओम, ठीक है, ये वाला हिस्सा आप लोगों का आर इक्विवेलेंट हो जाएगा। और ये जो बचे हुए हिस्से हैं इनको जो है आर इक्विवेलेंट करके ही लिख सकते हो, क्योंकि ये अनंत है। अनंत में से अगर वही समुद्र में से एक लोटा जल निकाल लोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, अनंत में से अगर एक हिस्सा आप हटा दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पर आर इक्विवेलेंट अगर लिखोगे तो ये आप लोगों का जो है कनेक्शन से सॉल्व हो जाएगा। मैं दिखाऊंगी, बताऊंगी, करके दिखाऊंगी, इस तरीके के न्यूमेरिकल्स आप लोगों को करवाऊंगी। बट आज की क्लास के बाद खुद से भी आप लोगों को कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, तो इसके लिए आप प्रिपेयर्ड रहना, ठीक है। तो बिल्कुल आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये जस्ट फैक्ट्स मैंने बताए हैं, ये थ्योरी का पार्ट नहीं है, ये फैक्ट्स ही आप लोगों को काम आने वाले हैं, क्योंकि थ्योरी इंपॉर्टेंट है बट बोर्ड एग्जाम में हो सकता है कि आपको पूछे, पर ज्यादा से ज्यादा प्रतिरोध के संयोजन से रिलेटेड न्यूमेरिकल्स आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। करेंगे हम न्यूमेरिकल प्रैक्टिस पर, न्यूमेरिकल्स के लिए हमको थोड़ा थ्योरी कॉन्सेप्ट समझना भी बहुत जरूरी है। वैसे टेंथ में ही पढ़ा हुआ हमारा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। चलो इसको मैं फटाफट से मिटा रही हूं। अब हम आ जाते हैं क्या, किरचॉफ के नियम में। किरचॉफ के नियम में आ जाते हैं, ठीक है। सब रेडी हो जाओ, नोट्स वगैरह प्रॉपर बना ले बना रहे हो कि नहीं भाई, सब सही सॉर्ट चल रहा है ना? चलो वेरी गुड। किरचॉफ का नियम भी हम क्विकली खत्म कर लेंगे, तब तक एक सेकंड में पानी पी लेती हूँ, बिल्कुल रेडी रहो आप लोग। हाँ भाई वापस आ गई मैं। किरचॉफ का नियम आपको पढ़ना है, जैसे कि आप लोगों ने ओम का नियम पढ़ा, कूलाम का नियम पढ़ा और बहुत सारे नियम पढ़े। बात समझ में आ रही है कि किरचॉफ यहाँ पे क्या है, साइंटिस्ट का नाम है। किरचॉफ जी ने क्या किया कि जैसे कि हम लोगों ने ओम का नियम, प्रतिरोधों का संयोजन पढ़ा, तो प्रतिरोधों के संयोजन में आप लोगों ने देखा कि जो विद्युत परिपथ है बहुत ज़्यादा जटिल रूप में बन रहे हैं, कॉम्प्लिकेटेड बन रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जटिल विद्युत परिपथ को सॉल्व करने के लिए हम लोग प्रतिरोधों के संयोजन श्रेणी क्रम समानांतर क्रम का तो इस्तेमाल करेंगे ही, ओम के नियम का इस्तेमाल तो करेंगे ही, पर फिर भी वो विद्युत परिपथ को सॉल्व कर पाना बहुत मुश्किल हो रहा था इन दोनों के सहारे। तो एक सहारा आया, हारे का सहारा किरचॉफ का नियम हमको मिला, ठीक है। किरचॉफ के नियम में किरचॉफ जी ने दो तरह के नियम दिए, ठीक है, जिसमें से एक जो है किरचॉफ का प्रथम नियम, एक किरचॉफ का द्वितीय नियम, जो एक किरचॉफ करंट लॉ और एक किरचॉफ वोल्टेज लॉ कहलाया, ठीक है। प्रथम नियम, द्वितीय नियम, एक Kirchhoff current law, Kirchhoff voltage law दूसरा, ठीक है। तो ये किरचॉफ के दो नियम की सहायता से इन जटिल परिपथों को हम लोगों को जो है सॉल्व करना इजी हो गया। तो इसको आज हम लोगों को समझना है और बहुत इत्मीनान से समझना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल भी कंफ्यूजन आप लोगों को होना नहीं चाहिए, ठीक है। तो किरचॉफ के नियम में सबसे पहले इसके दो नियम, पहला नियम किरचॉफ का, दूसरा नियम। पहला नियम को हम लोग बोलते हैं क्या, किरचॉफ करंट लॉ, ठीक है। तो किरचॉफ करंट लॉ को मैं शॉर्टकट में लिख देती हूँ क्या, के KCL, Kirchhoff's current law, और दूसरा है किरचॉफ वोल्टेज लॉ। द्वितीय नियम के नाम से जानते हैं इसको, हम बोलते हैं क्या, केवीएल, ठीक। अब जब जटिल प्रतिरोध होते हैं तो वहां पर हम लोगों को कुछ कुछ चीजें और भी समझनी है। वो चीजें क्या हैं, जैसे कि जैसे कि कुछ कुछ चीजें और हैं, वो चीजें क्या हैं, जैसे कि नोड, ठीक है, जैसे कि दो या दो से अधिक चालक तार को हम जोड़ रहे हैं, ठीक है, दो या दो से अधिक चालक तार, जैसे कि मान लो कि ये एक चालक तार है, ये एक चालक तार है और यहाँ पर ये एक चालक तार है, तो ये जो कहलाएगा वो हमारा क्या कहलाएगा, नोड कहलाएगा, जिसको हम इस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं कि दो या दो से अधिक चालक तार को हम जहां पर जोड़ते हैं तो वो जंक्शन पॉइंट जो है वो क्या कहलाता है, नोड कहलाता है। क्या कहलाता है, नोड कहलाता है। आप लोग बिल्कुल लिख सकते हो, ठीक है, लिख सकते हो, नोड कहलाता है। अब इसके अलावा, नोड के अलावा जो दूसरा पॉइंट है हमारा, वो दूसरा पॉइंट है हमारा क्या, संधि। क्या है, संधि। संधि को समझने से पहले हम शाखा समझ लेते हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पर जैसे कि दो या दो से अधिक तार, तो यहाँ पे क्या है, ये जो है शाखाएं हैं, ये जो है शाखाएं हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्रांचेस बोलते हैं। तो जरूरी नहीं है कि एक शाखा में या एक ब्रांच में केवल एक प्रतिरोध हो, एक से अधिक भी हो सकता है। जैसे कि मान लो ये मेरी एक शाखा है, ठीक है, एक ब्रांच है मेरा, ये मेरा एक ब्रांच है और यहाँ पर मैं, यहाँ पर एक ब्रांच ये है, ठीक है, ये हमारी तीन शाखाएं हैं, इस एक पॉइंट पर कनेक्ट हो रही है। तो जब तीन मतलब तीन या तीन से अधिक शाखाएं किसी एक पॉइंट पर कनेक्ट हो तो उनको कहते हैं क्या, संधि। क्या बोलते हैं इनको, संधि पॉइंट बोलते हैं हम लोग। और ये हमारी क्या कहलाती है, शाखा कहलाती है। तो तीन नए शब्द हम लोगों ने सीखे, ठीक है। क्या सीखे हम लोगों ने, तीन नए शब्द हम लोगों ने सीखे, ठीक। अब होगा क्या, जैसे कि मान लो कि ये शाखाओं, नोड्स और ब्रांच, शाखाओं को, संधि को, नोड्स को मिला करके, जैसे इस तरीके से मान लो कि क्या हुआ, ये हमारा मान लो कि कोई विभवांतर लगाए हम यहाँ पर, ये हो गया, ये हो गया, ठीक है। इस तरीके से मान लो क्या हो गया, ये इस तरीके से मान लो कि कुछ बना, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर आप लोगों को ब्रांचेस भी दिखाई दे रहे हैं, ये सब क्या है, ब्रांचेस है, ठीक है। और ये जो है वो क्या है, आप लोगों के संधि है, जंक्शन पॉइंट है, नोड पॉइंट्स है, ठीक है। और आ, मतलब कि ये क्या बना रहे हैं, बिल्कुल बंद परिपथ बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं, बंद परिपथ। ये क्या कहलाते हैं, ये बंद परिपथ ही हमारे विद्युत परिपथ कहलाते हैं। और इन बंद परिपथ में ही हम लोग क्या करते हैं, हम लोग केसीएल और केवीएल लगाते हैं, जिससे हम लोगों को क्या मिलता है, तुल्य प्रतिरोध, विद्युत धारा या विभव, जो भी हम लोगों को कैलकुलेट करना हो वो हम क्या कर पाते हैं, कैलकुलेट कर पाते हैं। कैसे करते हैं, क्या करते हैं, सीखेंगे हम वन बाय वन। जल्दी से फटाफट आप ड्रॉ कर लो, पहले डायग्राम बना लो क्विकली, एकदम नोट कर लो, है ना। आ, इस बंद परिपथ में हमारे जो है यहाँ पर आ, होंगे क्या, यहाँ पर जो है हमारा प्रतिरोध होगा, विभवांतर होगा, ठीक है, और क्या होगा, विद्युत धारा बहेगी ब्रांचेस से, शाखाओं से, ठीक है। जल्दी से क्विकली हम डायग्राम बना लेंगे, देन हम आएंगे किरचॉफ के प्रथम नियम में और किरचॉफ के द्वितीय नियम के बारे में फिर पढ़ेंगे, ठीक है। चलो तो भाई किरचॉफ का प्रथम नियम, इस प्रथम नियम को हम लोग बोलते हैं क्या, किरचॉफ करंट लॉ बोलते हैं, ठीक है। अब यहां पर होगा क्या, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जहां पर तीन या तीन से अधिक ब्रांचेस आकर के मिलते हैं उसको क्या बोलते हैं, संधि बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है आप लोगों का, संधि है, ठीक है। अब इन ब्रांचेस में, जैसे कि ये वाले ब्रांच में क्या हो रही है, I one धारा बह रही है, यहाँ पे क्या बह रही है, आई टू धारा बह रही है, और ये जो है आ रही है मान लो, और ये क्या है, यहाँ से जा रही है, I three, I four, I five, ठीक है। इस तरीके से क्या हो रही है, जा रही है। तो किरचॉफ के प्रथम नियम के अनुसार क्या होगा कि यहाँ पर, है ना, यहाँ पर जितनी भी विद्युत धाराएं हैं इन सभी का बीजगणितीय योग क्या होगा, इन सभी का बीजगणितीय योग शून्य होगा। क्या होगा, बीजगणितीय योग शून्य होगा। या फिर हम ये कह सकते हैं कि ये जैसे एक संधि पॉइंट है, ठीक है, तो इस संधि पॉइंट पर जो आने वाली धारा है, ठीक है, आने वाली धारा है, तो आने वाली धाराओं का जो योग है बराबर होगा क्या, जाने वाली धाराओं के, ठीक है, जाने वाली धाराओं के।
अब अगर इसको मैं जो है सम, ये तो मैंने समझाने के लिए बताया, बिल्कुल आप समझने के लिए इस लैंग्वेज में लिख सकते हो क्योंकि मेन मोटिव हमारा समझना है, ठीक है। नोट्स आपको खुद ही पढ़ना है तो आपको जैसे जिस शब्दों में भी समझ में आता है उन शब्दों में साफ सुथरा आप लिख सकते हो। यहाँ पर जैसे बीजगणितीय योग अगर मैं करना चाहूँ तो जैसे कि यहाँ पर I one धारा आ रही है, आई टू धारा आ रही है, ठीक है, और मतलब कि यहाँ से ये क्या हो रही है, जा रही है, ठीक है, जा रही है। तो इस संधि पॉइंट पर क्या हो रहा है, ये इधर आ रही है, इधर जा रही है, ठीक है, ये इधर आ रही है, इधर जा रही है, ठीक है। तो इस संधि पॉइंट पर आ रही है उसको हम लोग क्या ले रहे हैं, जो आ रही है उसको धनात्मक ले रहे हैं, जो जा रही है उसको क्या कर रहे हैं, अगर ऋणात्मक ले रहे हैं। तो इस तरीके से ये क्या होगा, ये जो है आप लोगों का आ, सभी का बीज गणितीय योग, जो मैंने पहला पॉइंट आपको बताया था, सभी का बीज गणितीय योग शून्य होता है। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हो इसको समेशन ऑफ आई, मतलब सभी धाराओं का बीज गणितीय योग जो है वो शून्य होता है। इस रूप में हम जो है प्रदर्शित करके समझ सकते हैं, लिख सकते हैं। और दूसरे रूप में आप इसको कैसे लिख सकते हो, आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा, मतलब कि I one और आई टू आ रही है और क्या हो रही है, I three plus I four plus I five क्या हो रही है, जा रही है। तो आप लोग देख सकते हो आने वाली धाराओं का योग बराबर क्या होता है, जाने वाली धाराओं का योग होता है किसी संधि पॉइंट पर, किसी यहाँ पर इस तरीके से संधि या नोड पर। तो इस चीज को आप लोगों को ध्यान में रखना है। यही क्या है आप लोगों का किरचॉफ करंट लॉ या फिर किरचॉफ का प्रथम नियम, किरचॉफ का प्रथम नियम। तो इस तरीके से जब हम लोगों को यहाँ पर जैसे कि मान लो हम लोगों को प्रतिरोध पता है R one, R two, R three, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग V equals to I R का भी इस्तेमाल करेंगे और ये सारी वैल्यूज रख के हम करेंगे न्यूमेरिकल्स, जहां पर आप लोगों को समझ में आएगा कि किरचॉफ के नियम का अनुप्रयोग मतलब इस्तेमाल कैसे होगा, क्या होगा। तो फिलहाल आप जल्दी से नोट कर लो, इसकी थ्योरी भी मैं आपको लिखवा दूंगी, जो मैंने आपको बोल के बताया है वो लिखा हुआ मैं बिल्कुल लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए, आप लोग नोट कर सकते हो। हो गया भाई, डायग्राम बना लिया, वेरी गुड, स्क्रीनशॉट ले लो या फटाफट। आप यहाँ पर जो है देख सकते हो कि किरचॉफ का पहला नियम संधि नियम कहलाता है। कैसे संधि नियम कहलाता है, मैंने बताया ना, ये क्या है, संधि पॉइंट है, ये क्या है, संधि पॉइंट है। संधि का मतलब बहुत सारी शाखाएं आकर के किसी एक, एक जंक्शन पर जहां पर मिल रही है वो संधि पॉइंट कहलाती है। तो संधि नियम भी कहलाता है क्योंकि संधि से संबंधित है। इस नियम के अनुसार क्या होता है, इस नियम के अनुसार विद्युत परिपथ में किसी संधि पर मिलने वाली सभी धाराओं का बीजगणितीय योग क्या होता है, शून्य होता है। इस नियम को हम इस प्रकार भी कह सकते हैं कि विद्युत परिपथ में किसी संधि पर प्रवेश करने वाली धारा, आने वाली धाराओं का योग बराबर संधि से निकलने वाली धारा, मतलब कि आने वाली धारा बराबर जाने वाली धारा का योग भी कह सकते हैं हम लोग, दोनों आपस में बराबर होते हैं, आने वाली धारा बराबर आने वाली धाराओं का योग बराबर जाने वाली धाराओं का योग।
ये किरचॉफ का प्रथम नियम है। यह नियम आवेश संरक्षण के नियम पर आधारित है। यही कारण है कि संधि पर आने वाली धारा अर्थात आने वाली आवेश जाने वाले आवेश के बराबर होती है, क्योंकि हमारा जो होता है आई बराबर क्या होता है, क्यू बाई टी होता है, ठीक है। आई बराबर क्या होता है, क्यू बाई टी होता है। और विद्युत धारा हम लोगों को आवेशों के प्रवाह के कारण ही मिलती है, पर हम लोग इसको किरचॉफ करंट लॉ बोलते जरूर है, पर एक्चुअल में प्रवाहित कौन होता है, विद्युत धारा, सॉरी विद्युत आवेश ही प्रवाहित होते हैं, ठीक है। हर चीज का मूल यहाँ पे क्या है, विद्युत आवेश, जो हम लोगों ने पहले चैप्टर के पहले टॉपिक में पढ़ा था। चलो फटाफट से नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। चल हो गया, आगे बढ़े, वेरी गुड। तो अब हम बात करेंगे क्या, किरचॉफ के द्वितीय नियम की। किसकी बात करेंगे हम, किरचॉफ के द्वितीय नियम की। अब किरचॉफ के द्वितीय नियम में क्या होगा, ये किरचॉफ वोल्टेज लॉ है, वोल्टेज से संबंधित है, जिसको हम लोग शॉर्टकट में केवीएल बोलते हैं। तो इस केवीएल में होगा क्या, इस केवीएल में हम लोगों को बंद परिपथ चाहिए। क्या चाहिए, बंद परिपथ चाहिए। इस बंद परिपथ को हम लोग अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, लूप बोलते हैं। क्या बोलते हैं, लूप बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे पहला वाला जो था वो संधि नियम था ना, ये वाला जो है लूप नियम है, ये आप कह सकते हो लूप मतलब कि ये जैसे कि ये है, अरे इस तरीके से नहीं बाबा, ये मान लो ये एक प्रतिरोध हो गया, ये हो गया एक दूसरा प्रतिरोध, ठीक है। यहाँ पे मान लो कि क्या है, विभवांतर जुड़ा हुआ है इस तरीके से, ठीक है। तो ये यहाँ पे क्या हो गए, दो लूप हो गए। क्या हो गए, दो लूप, दो बंद परिपथ हो गए, ठीक है, दो बंद परिपथ हो गए इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से हम पढ़ेंगे। तो पहले तो हम लोग समझ लेते हैं कि केवीएल होता क्या है, ठीक है। तो मान लो कि जैसे कि कोई भी परिपथ अगर बंद परिपथ है, ठीक है, तो उस विद्युत परिपथ में जितने भी विभवांतर उपस्थित हैं, ठीक है, तो विभवांतर दो रूप से उपस्थित होंगे। एक तो इस तरीके से मान लो कि अगर कोई विभव विभवांतर लगा रहे हैं तो वी, वी के फॉर्म में इस तरीके से होगा, या तो फिर अगर मान लो कि अगर कोई प्रतिरोध है, जैसे कि यहाँ पे आर प्रतिरोध है और यहाँ से आई धारा बह रही है, ठीक है, तो ये जो है इसके सापेक्ष जो विभवांतर है V equals to क्या हो जाएगा, I R. तो इन दो रूपों में क्या होंगे, विभवांतर जो है किसी भी बंद परिपथ में उपस्थित होंगे। तो केवीएल के अनुसार होता यह है कि किसी भी बंद परिपथ में सभी विभवांतर का बीजगणितीय योग शून्य होता है। सभी विभवांतर का क्या होता है, जो बीजगणितीय योग है, समेशन ऑफ ऑल वोल्टेजेस या फिर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, तो क्या होता है, इक्वल टू जीरो होता है, ठीक। तो ये हम लोगों का जो है द्वितीय नियम है। अब इसको हम लोग किसी परिपथ की सहायता से अगर यहाँ पर समझे तो यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए एक परिपथ बना देती हूँ, ठीक है, एक बंद परिपथ बना देती हूँ। इस परिपथ में जैसे कि विद्युत, ये विभवांतर या फिर विद्युत वाहक बल, दोनों का मतलब एक ही है, ठीक है, दोनों का मतलब एक ही है। तो बुक में आप लोगों को कहीं पर विद्युत वाहक बल भी लिखा होगा तो कंफ्यूज मत होना। जैसे कि मान लो कि ये एक परिपथ है, ये है आप लोगों का V1 और ये है क्या, R1, ठीक। अब इस एक और परिपथ इसके नीचे क्या है, मान लो कि यहाँ पे E2 और ये हो गया क्या, ये E2, ये R3 हो गया और बीच में यहाँ पे क्या हो गया, R2 हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से मान लो कि क्या है, कोई विद्युत परिपथ है, बना लो भाई विद्युत परिपथ। अब यहाँ पर मैं विद्युत धारा भी आप लोगों को बना के दिखा देती हूँ। यहाँ पर जो विद्युत धाराएं हैं, यहाँ पे I1 विद्युत धारा बह रही है, यहाँ पे I2 विद्युत धारा बह रही है, मतलब कि ये एक विभवांतर लगा रहे हैं प्लस और माइनस, ठीक है। तो इससे ही जो है I1 विद्युत धारा यहाँ पर बह के निकल रही है, ठीक है। और यहाँ पर दूसरा विभवांतर लगा रहे हैं हम लोग प्लस और माइनस, तो यहाँ पे क्या हो रही है, I2 विद्युत धारा बह करके निकल रही है, ठीक है। दोनों ही विभवांतर मतलब कि यहाँ पे जो विभव हम लोग आरोपित करेंगे, लगाएंगे, उनसे निकलेगी। होगा क्या, ये बीच वाले हिस्से में यहाँ पर जो है ये दोनों विद्युत धाराएं जो है जुड़ करके जाएगी, ठीक है। दोनों विद्युत धारा इधर से I1 और इधर से I2 आ रही है और जा किधर रही है, ये इधर चली गई, ये, ठीक है, इधर चली गई इस तरीके से। तो यहाँ पर R2 में क्या है, I1 और I2 दो विद्युत धाराएं गई। अब हम लोगों को यहाँ पर जो है किरचॉफ का दूसरा नियम या फिर किरचॉफ वोल्टेज लॉ जैसे अगर लगाना है, ठीक है, तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास ये जो विद्युत परिपथ है इसमें दो बंद परिपथ है, एक हमारा है ये, दूसरा हमारा है ये, ठीक है, ये हमारा दूसरा है, ठीक है। ये डायरेक्शंस मैंने कैसे लिया, ये ग्रीन कलर का डायरेक्शन जो इस तरीके से मैंने लिया है वो कैसे लिया है, इस विद्युत धारा के डायरेक्शन से, मतलब कि यहाँ पर इस परिपथ में विद्युत धारा जो है वो इधर इस डायरेक्शन में बह रही है, है ना, इस तरीके से इस डायरेक्शन में बह रही है, इसलिए मैंने यहाँ पर लूप का ये जो डायरेक्शन लिया ये इधर डायरेक्शन में और इधर इस तरीके से बह रही है, इसलिए यहाँ पे मैंने डायरेक्शन लिया कैसे, इधर ऐसे इस तरीके से, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का, छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है। हो सकता है कि आपको ये छोटी छोटी चीजें कोई ना बताए, पर मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि ऑफकोर्स ये मेरा जो है बेस सब्जेक्ट है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, एमटेक इलेक्ट्रिकल हूँ मैं, सो ये तो मेरा मतलब कि रोज का काम रहा करता था अपने कॉलेज टाइम में, तो बिल्कुल मेरे लिए तो मतलब ये हलवा है, आपके लिए भी हलवा बना के खिला दूंगी मैं, एकदम आपको जो है दिमाग में बैठ जाएगा। जबकि नॉर्मली ये सभी लोगों को सबसे ज्यादा टफ टॉपिक लगता है, हर ब्रांचेस वालों को, मतलब इलेक्ट्रिकल वाल, वालों के लिए बस इजी होगा ये, बाकी सबको ये टफ लगता है, पर आपके लिए मैं एकदम ईजी बना दूंगी। बहुत ध्यान से आपको देखना है, समझना है इन चीजों को, ठीक है, एकदम ध्यान से समझना है। ये इस तरीके से हम लोगों ने किया। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इस बंद परिपथ के लिए दो इक्वेशंस लिखेंगे, दो इक्वेशंस लिखेंगे, ठीक। अब यहाँ पे कैसे इक्वेशंस लिखेंगे हम लोग, जैसे कि मान लो कि ये जो पहला वाला, ये हमारा क्या है, लूप वन, और ये हमारा क्या है, लूप टू। तो यहाँ पे हम लोगों को दो लूप के लिए इक्वेशन लिखना होगा। यहाँ पे मैं थोड़ा जगह बना लेती हूँ, इसको we to और इधर आर थ्री को मैं यहाँ ऊपर लिख देती हूँ। सॉरी ये आर थ्री नहीं, हाँ ये आर थ्री ही था, ये are to है, ठीक है। चलो तो अब यहाँ पे इक्वेशन लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, जो मैंने लूप का डायरेक्शन आप लोगों को दिया है उस डायरेक्शन में आप लोगों को लिखना है। यहाँ से शुरू करेंगे हम, विभव से लिखना शुरू करेंगे। तो जैसे कि ये विभव, ये ये जो है ये माइनस, इधर से चल रही हूँ मैं, इधर से चल रही हूँ, ऐसे ऐसे चलते चलते आऊंगी। तो ये हो गया क्या हमारा पहला इक्वेशन मैं लिख रही हूँ पहले वाले लूप में, लूप वन में, ठीक है। कहाँ पर, लूप वन में ये हो जाएगा माइनस we one और उसके बाद माइनस we one के बाद ये हमारा इस लूप में are to वाला हिस्सा आएगा हमारा। Are to के सापेक्ष करंट बह रहा है क्या, विद्युत धारा I one plus I two, तो ये हो जाएगा plus R two into I one plus I two, ठीक है। और इसके बाद हमारा आएगा क्या आर वन, तो आर वन में क्या हो गया, R one plus R one क्या I one are one, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर वापस जो विद्युत धारा जाएगी वो I one जाएगी और इधर जो आएगी वो क्या आ जाएगी, आई टू आ जाएगी, ठीक है। तो इसलिए आर वन में हमारा जो विद्युत धारा होगा वो क्या होगा, I one होगा। तो ये हमारा क्या हो गया, पहला इक्वेशन हो गया, ये पहला इक्वेशन पहले लूप के लिए, ठीक है। जब भी हम लोग जो है इस तरीके से दूसरा नियम लगा के केवीएल लगा के हम जब परिपथ सॉल्व करेंगे तो इस तरीके से हम लोगों को इक्वेशन लिखना है। दूसरा इक्वेशन क्या हो गया, लूप टू के लिए यहाँ पे इक्वेशन, यहाँ पे भी हम लोग ये we to से ही शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मान लो इस तरीके से इस डायरेक्शन में मैं जा रही हूँ, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस we to और ये are to के सापेक्ष क्या है, यहाँ पर फिर से वही आ जाएगा R two I one plus I two plus क्या हो जाएगा यहाँ पे ये आई टू आर थ्री बराबर शून्य। ये हमारा क्या हो गया, दो इक्वेशन हो गया। अब ये दो इक्वेशन जो मिलेगा आप लोगों को लूप वन और लूप टू के लिए, तो जो भी वैल्यू आप लोगों को प्रश्न में निकालने के लिए बोलेगा, हो सकता है आपको are to निकालने बोले, हो सकता है आपको we to निकालने बोले, हो सकता है आपको I one, कोई भी यहाँ पर दे सकता है आपको निकालने के लिए। ये इक्वेशन अगर आप लोग लिखना सीख गए तो आगे आप ऐसे ही सॉल्व कर लोगे, ठीक है। इक्वेशन सॉल्व करना हम सीखेंगे जब हम लोग न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करेंगे, तो फिलहाल आप इतना ही सीख सकते हो, ठीक है। आप we one को पक्षांतर करके, we to को पक्षांतर करके भी लिख सकते हो। कई लोग क्या करते हैं, यहाँ पर जस्ट अपोजिट चिन्ह लेते हैं, जैसे कि जहां जहां मैंने माइनस लिया है वो लोग वहां वहां प्लस लेंगे और जहां जहां मैंने प्लस लिया है वो लोग वहां वहां माइनस लेंगे, ठीक है। बट मैं हमेशा से इस चीज को फॉलो करते आई हूँ और मैं आपको भी यही सजेस्ट करूंगी, किसी भी एक चीज को आप फॉलो करते हुए चलो और उसी चीज को कंटिन्यू फॉलो करो, ठीक है। तो ये आप लोगों का करना है। ये हम लोगों ने जो है किरचॉफ का, किरचॉफ का जो है दूसरा नियम हम लोगों ने पढ़ लिया है ना। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जैसे कि ये जो पहला लूप हम लोगों ने लगाया, ठीक है, तो ये आई और आर मतलब विद्युत धारा और प्रतिरोध का जो गुणनफल है वो क्या है, एक्चुअल में विभव ही है, विभवांतर आप भी विभवांतर ही है, ठीक है। और तो हम लोग क्या कर सकते हैं, और ये I one are one भी क्या है, I one और आर वन यहाँ पे विभवांतर ही है। तो यहाँ पर आप लोग क्या देख सकते हो कि इनका जो बीज गणितीय योग है वो क्या होता है, शून्य होता है, कि हाँ, सारे वोल्टेजेस का बीज गणितीय योग। तो जैसे कि इस विद्युत परिपथ में ये भी क्या है, दूसरा कलर ले लेते हैं। ये भी क्या है, वोल्टेज है, इसके सापेक्ष जैसे मैंने यहाँ पर इसको विद्युत धारा से गुणा करा I one are one, ठीक है, तो ये भी क्या है, विभव ही है। और यहाँ पर जो है are to और इसका जो गुणा किया are two into विद्युत धारा किया, तो ये भी क्या है, विभव ही है। तो इस लूप के सारे विभवांतर है उनका बीजगणितीय योग क्या लिखा हम लोगों ने, शून्य लिखा, ठीक है। तो यही हमारा क्या है, किरचॉफ का दूसरा नियम, किरचॉफ वोल्टेज लॉ जिसको हम बोलते हैं। तो बिल्कुल आप इसकी थ्योरी लिख सकते हो, किसी भी बंद लूप या फिर परिपथ में विद्युत वाहक बल या फिर विभवांतर का जो बीजगणितीय योग होता है उस पर, प्र, उस परिपथ के प्रतिरोधकों के सिरों पर उत्पन्न विभवांतर के बीजगणितीय योग के बराबर होता है, ठीक है। क्या होता है, बीजगणितीय योग के बराबर होता है। जैसे कि हम लोगों को यहाँ पे क्या मिला था, V1 बराबर, V1 बराबर क्या मिला हमको, I one R one, I one R one plus R two I one plus I two, ठीक है। ये मिला हम लोगों को, पहला इक्वेशन मिला था, ठीक है। तो वही चीज है, अगर नहीं समझ में आएगा तो थोड़ा ठहरना, समझना, बिल्कुल बहुत ही जल्द आप लोगों की क्लास जो है वो खत्म होने वाली है, तो ठहर के थोड़ा समझोगे तो बिल्कुल याद आ जाएगा, ठीक है। अब दूसरे शब्दों में किसी लूप के सभी विभवांतरों का बीजगणितीय योग क्या होता है, शून्य होता है। समेशन ऑफ we बराबर शून्य। किरचॉफ के दूसरा नियम या फिर लूप का नियम भी बोलते हैं, पहले वाले को संधि नियम बोल रहे थे, दूसरे वाले को क्या बोल रहे हैं, लूप नियम बोल रहे हैं। तब हम दूसरे शब्दों में क्या कह सकते हैं कि दू-, दूसरे नियम के अनुसार बंद परिपथ के अलग-अलग भागों में प्रवाहित हो रही विद्युत धाराओं और उसके संगत प्रतिरोधों का गुणनफल, ठीक है, वही I R one, I one R one plus क्या है, I one R two I two R two, है ना, संगत प्रतिरोधों और उनका जो विद्युत धारा का गुणनफल है उनका बीजगणित योग क्या है, उस परिपथ में उपस्थित विद्युत वाहक बल या फिर विभवांतर के योग के बराबर होता है, ठीक। चलो स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, इत्मीनान से समझ लेना, सारी चीजें मैंने समझा दी है। और अगर टफ लग रहा है तो दोबारा तिबारा आपको ये हिस्सा वापस से रिपीट करके आपको देखना है, इस वीडियो को आपको फिर से चला करके देखना है, पढ़ना है, स्क्रीनशॉट लेना है, न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं। चलो भाई कुछ क्वेश्चंस हम सॉल्व कर लेते हैं। और वैसे तो क्लास का टाइम हो चुका है बट क्विकली हम कुछ न्यूमेरिकल्स यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ये आप लोगों को क्या दिया हुआ है, प्रतिरोध दिए हुए हैं। देखो ये एक प्रतिरोधों का कनेक्शन आप लोगों को दिया हुआ है, सारे के मान आप लोगों को मान लो कि क्या है, कैपिटल आर है, ठीक है, सारे के मान कैपिटल आर है। और यहाँ पे करना क्या है, मान लो कि ये ए और बी दो सिरा है आप लोगों का, ए और बी सिरा आप लोगों को यहाँ पर ज्ञात करना है। जैसे कि ए बी के सापेक्ष, यहाँ पर ए बी के सापेक्ष आप लोगों को प्रश्न में, यहाँ पे प्रश्न में पी क्यू बोला है, कोई बात नहीं मैं पी क्यू ले लेती हूँ, ठीक है। बिल्कुल जो है यहाँ पे क्लियर दिखाई नहीं दे रहा था इसलिए मैंने अपने हिसाब से ए बी ले लिया था।
पी क्यू के मध्य आपको तुल्य प्रतिरोध, पी क्यू के मध्य आप लोगों को क्या दिया हुआ है, तुल्य प्रतिरोध, मतलब कि आर पी क्यू आप लोगों को दिया हुआ है एन आर बाई थ्री, ठीक है, एन आर बाई थ्री दिया हुआ है और यहाँ पे पूछ रहा है कि एन का मान क्या होगा, ठीक है, एन का मान क्या होगा। तो एन का मान निकालने के लिए आप लोगों को एक्चुअल में यहाँ पर तुल्य प्रतिरोध ही निकालना है। जो भी तुल्य प्रतिरोध आएगा उसको क्या करोगे, इससे कंपेयर करोगे, तुलना करोगे, तो वहां पे आप लोगों को एन का मान ज्ञात हो जाएगा, ठीक है, ज्ञात हो जाएगा। जल्दी से क्विकली मैं आप लोगों को यहाँ पे सॉल्व करके बताती हूँ, सॉल्व करके बताती हूँ। ये जैसे तीन प्रतिरोध है, आपस में समानांतर है, आपस वैसे भी मैंने आप लोगों को पहले ये फैक्ट्स जो है, जो टिप्स आप लोगों को पहले ही बता दिए हैं। तो यहाँ पर इनका जो तुल्य प्रतिरोध है इन तीनों का आपस का, ये आ जाएगा क्या, ये आ जाएगा आर बटे तीन, ठीक है, पहले ही मैंने समानांतर क्रम संयोजन में आप लोगों को बताया है। अब जैसे कि यहाँ पे दो प्रतिरोध आपस में जो है समानांतर क्रम में है और बराबर परिमाण में है, तो क्या हो जाएगा, इनके सापेक्ष जो तुल्य प्रतिरोध है वो आ जाएगा क्या, आर बाई टू। और ठीक इसी तरीके से यहाँ पर इनके सापेक्ष जो तुल्य प्रतिरोध है वो क्या आ जाएगा, आर बाई टू, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो R by two, R by three, R by two, ये जो है यहाँ पर ये पी सिरा और ये जो है क्यू सिरा, तो पी क्यू के सापेक्ष जो तुल्य प्रतिरोध है यहाँ पर ये तीन प्रतिरोध आपस में श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, इनको अगर हम सॉल्व करेंगे तो पी क्यू का तुल्य प्रतिरोध हमको ज्ञात हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध कैसे ज्ञात होगा, आर पी क्यू होगा क्या, श्रेणी क्रम में हमको इन सभी चीजों को जोड़ना है, R by two plus R by three plus R by two, इस तरीके से हम क्या करें, इनको श्रेणी क्रम है, इनको जोड़ दिया आपस में, जोड़ो फटाफट से सॉल्व करो, क्या आएगा सॉल्व करने से, जल्दी से एलसीएम लेना है, बिल्कुल एलसीएम आप लोगों को प्रैक्टिस होनी चाहिए। यहाँ पे जो एलसीएम आएगा वो छह आएगा, ठीक है। एलसीएम लेने के बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा आप लोगों का, तीन आर, ठीक है, तीन आर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दो आर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन आर, कितना हो गया, तीन दूना छह दो आठ, आठ आर बटे छह, आठ आर बटे छह, ठीक है। तो ये आठ आर बटे छह आप लोगों का क्या आ गया, पी क्यू के सापेक्ष तुल्य प्रतिरोध आर पी क्यू बराबर आठ आर बटे छह, ठीक है। प्रश्न में ऑलरेडी हम लोगों को ये एन आर बाई थ्री दिया हुआ है और एन का मान हम लोगों को निकालने के लिए बोला है, तो मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि अगर आपस में तुलना करोगे तो तुलना करने से आप लोगों को पता चल जाएगा। जैसे ये यहाँ पे कट जाएगा, ये है ना, ये कट जाएगा तीन दूना, और ये कट जाएगा दो चौक, तो यहाँ पे क्या हो गया चार आर बराबर एन आर, तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ से एन बराबर चार, ये आप लोगों का आंसर आ गया।
ठीक है, वैसे जनरली आप लोगों को तुल्य प्रतिरोध निकालने के लिए बोलता है, तो जैसे कि मान लो कि आप लोगों को पी क्यू के सापेक्ष तुल्य प्रतिरोध निकालने के लिए बोला, ठीक है, तो क्या आएगा आप लोगों का, ये जैसे कि आया था आठ आर बाई छह, इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा चार बटे तीन आर, ये आप लोगों का क्या आ गया तुल्य प्रतिरोध। और हो सकता है कि चार ऑप्शंस दिए रहेंगे आप लोगों को NEET के एग्जाम में, और चार बाई तीन आर जो है आप लोगों का फाइनल आंसर हो जाएगा। क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन में, एक ही प्रकार के बारह तारों को जोड़कर प्रत्येक का प्रतिरोध जिसका स्मॉल are है, घन के आकार में ढांचा तैयार किया जाता है। ये बोल रहा है कि यहाँ पर घन के आकार में एक ढांचा तैयार हो रहा है जो बारह तारों को जोड़ करके बनाया जा रहा है, और हर एक तार का जो प्रतिरोध है वो क्या है, स्मॉल are है, छोटा आर. ठीक, यदि धारा घन के एक कोने से प्रवेश करे और विपरीत कोने से बाहर निकले तो घन का तुल्य प्रतिरोध क्या होगा। ठीक है, और जैसे ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये मतलब अच्छा क्वेश्चन है, अगर ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया तो बहुत सारे आप लोगों के तुल्य प्रतिरोध वाले क्वेश्चन आप लोगों के लिए आसान हो जाएंगे। कॉन्सेप्चुअल है, आप लोगों में से अगर किसी बच्चे ने अगर ट्राई किया है बहुत अच्छी बात है, मैं देखना चाहूंगी। आप टेलीग्राम में कनेक्ट हो, मेरे को फोटो खींच के भेजा करो, जो भी होमवर्क क्वेश्चन मैं देती हूँ उसको शेयर किया करो, मैं चेक करती हूँ। आपको पता नहीं मेरे टेलीग्राम में मैं काफी एक्टिव हूँ, मेरे बच्चे भी एक्टिव है, तो मैं आप लोगों से सभी से बोलूंगी, आप सभी को सजेस्ट करूंगी कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा बच्चे मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करो, और बिल्कुल सबका होमवर्क भी चेक करती हूँ ज्यादा से ज्यादा, और सारे मतलब सारे डाउट्स वहां पे क्लियर होते हैं, तो मजा आएगा आपको टेलीग्राम ग्रुप में। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास क्या है, बारह तार है। ठीक है, तो सबसे पहले तो घन का आकार बना लेते हैं, बेहतर रहेगा। ये हमारा क्या हो गया, घन का आकार बन रहा है, अभी बना नहीं है, बिल्कुल सब्र करो। और ये घन का आकार ये बन गया हमारा, रेडी हो गया। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि घन के किसी एक कोने से क्या करी है, विद्युत धारा प्रवेश करी है, और उसी घन के विपरीत कोने से विद्युत धारा जो है वो कहाँ जा रही है, बाहर जा रही है। तो मैं यहाँ पर एक कोना जो ले रही हूँ वो ये वाला कोना ले रही हूँ, इसका विपरीत कोना क्या हो जाएगा, इसका विपरीत कोना आप लोगों का कौन सा हो जाएगा भाई, ये ये वाला कोना इसका विपरीत कोना हो जाएगा। तो मान लो यहाँ पर से क्या हो रही है, विद्युत धारा जो है वो प्रवेश कर रही है, और यहाँ से क्या हो रही है, विद्युत धारा जो है वो बाहर जा रही है। ठीक है, अब हम लोगों को प्रश्न में ये भी बोला था कि बारह तारों को जोड़ करके हम लोग क्या कर रहे हैं, घन बना रहे हैं। तो आप देख सकते हो घन में यहाँ पर इसके बारह हिस्सा, मतलब बारह ये तार लाइन्स है। ठीक है, बारह लाइन्स है, गिन सकते हो, जैसे कि ये एक दो तीन चार, ठीक है, और ये पांच और ये छह, ठीक है, और उसके अलावा कौन सा हो गया, ये सात आठ नौ और ये वाला क्या हो गया दस, और ग्यारह और बारह किधर है, ये है आपका ग्यारह और ये है आपका बारह। समझ में आ गया कि बारह तारों को जोड़ करके कैसे घन बन घन बन रहा है। वैसे ये समझाने की बात नहीं थी, फिर भी मैंने आपको समझाया, समझना है आपको, ध्यान से सुनना है। और ये जो बारह तार है तो हर तार का जो प्रतिरोध है वो क्या होगा, स्मॉल are होगा। तो आप लोग यहाँ पर प्रतिरोध भी बना सकते हो, प्रत्येक का प्रतिरोध यहाँ पे बना सकते हो आप लोग। यहाँ पर प्रतिरोध बना लो सबका फटाफट से।
ये सबका प्रतिरोध क्या है, स्मॉल आर। जल्दी से ड्रॉ करो भाई, कॉपी में सबको ड्रॉ करना है, सॉल्यूशन भी बताना है, ठीक है। बिल्कुल सबके ऊपर में मैंने इस तरीके से बना दिया, काफी मकड़ी के जाले की तरह दिख रहा होगा, दिमाग मत घुमा लेना अपना, बिल्कुल ध्यान से सुनना, ठीक है। बात समझ में आ रही है कि नहीं मेरी? दिमाग घुमा मत लेना, ध्यान से समझना, ठीक है। हो गया क्या? सब तरफ बन गया? कुछ छूटा क्या? कोई बताएगा मेरे को कमेंट करके, कुछ छूटा तो नहीं है? सब तरफ बन गया है, ओके है, गुड, वेरी गुड। और सबका प्रतिरोध क्या है? स्मॉल आर, ठीक हो गया। अब अब होगा करना क्या है हम लोगों को, तुल्य प्रतिरोध निकालना है इसका। तुल्य प्रतिरोध मान लो कि ये ए है, ये बी है, ठीक है। तो ये तुल्य प्रतिरोध जो है वो क्या कहलाएगा, यहाँ पर आर इक्विवेलेंट बराबर आर ए बी, ठीक है। तुल्य प्रतिरोध इस तरीके से हम लोग निकाल सकते हैं, क्योंकि जिन सिरों से हम लोग क्या कर रहे हैं, धारा बह रही है और धारा जो है निकल रही है, उन सिरों के ही सापेक्ष हम लोगों को तुल्य प्रतिरोध यहाँ पर ज्ञात करना होता है। अब यहाँ पर अगर हम लोग तुल्य प्रतिरोध हमको ज्ञात करना है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आ, मतलब हम लोगों को ये देखना है कि जैसे कि यहाँ पर से आई धारा आ रही है, ठीक है। अब ये आई धारा जो है यहाँ पर तीन भागों में बढ़ रही है, क्या कर रही है, तीन भागों में बढ़ रही है। और जो आई धारा बढ़ रही है तीन बराबर भागों में, तो इस चीज को आप लोगों को यहाँ पे समझना है कि अगर किसी एक टुकड़े को हम लोग क्या करें, अगर किसी एक चीज को तीन बराबर भागों में हमको बांटना है तो क्या हो जाएगा, प्रत्येक हिस्सा एक बटे तीन, एक बटे तीन, एक बटे तीन होगा। हाँ कि ना, जल्दी से बताओ। बिल्कुल हाँ। तो यहाँ पर भी ठीक ऐसा ही होगा, यहाँ पर विद्युत धारा जो है तीन भागों में बट जाएगी, तो इस तरीके से ये क्या हो जाएगी, I by three, I by three और आई बाई थ्री। एग्री करते हो कि नहीं, यस या नो, जल्दी से बताओ फटाफट से, ठीक है, जल्दी। यहाँ पे तीन भागों में बट जाएगी, सभी को क्लियर है, समझ में आया कि नहीं। आगे क्या होगा, आगे यहाँ पर ये जो आई बाई थ्री है यहाँ से आ रहा है, ये क्या हो रहा है, दो भाग में विभाजित हो रहा है, ठीक है, दो भाग में विभाजित हो रहा है। तो अगर मैं आई बाई थ्री को, आई बाई थ्री को अगर मैं दो भाग में तोड़ूं, कितने भाग में तोड़ूं, दो भाग में तोड़ूं, तो प्रत्येक भाग क्या हो जाएगा, आई बटे छह, आई बटे छह हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, इतना आप लोगों को समझना है, इतनी गणित तो आप लोगों को आती ही होगी। अगर नहीं समझ में आया होगा तो क्लास खत्म होने के बाद थोड़ा सोचना, अभी मत सोचो, अभी लिख लो, ठीक है। नहीं तो क्या होगा कि क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा, तो क्वेश्चन को समझना है तो अभी लिख लो कि हाँ आई बाई तीन को अगर दो भाग में विभाजित करेंगे तो आई बटे छह, आई बटे छह होगा। कैसे होगा इसको समझना, थोड़ा दिमाग लगाना क्लास के बाद। अब ये हो गया ये वाला भाग। अब इधर भी क्या हो रहा है, इधर आगे यहाँ पर भी यही हो रहा है कि यहाँ से जो है आप लोगों का आई बाई थ्री आ रहा है और ये क्या हो रहा है, दो भागों में इस तरीके से विभाजित हो रहा है, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, आई बटे छह हो जाएगा और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, आई बटे छह हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा, ये देखो ये वाला जो सिरा है बिल्कुल जैसे कि हम लोगों को यहाँ से जो है यहाँ पर विद्युत धारा जो है अंदर प्रवेश कर रही थी, यहाँ पर विद्युत धारा है क्या हो रही है, वापस से बी टर्मिनल पे, बी सिरे पे हमारी आ रही है। तो यहाँ पे अगर हम लोगों को आई धारा प्राप्त हो रही है तो जाहिर सी बात है कि इन तीन तरफ से जो है यहाँ पर आएगा। और हर बार हम लोग बराबर भागों में क्यों बांट रहे हैं, क्योंकि हर बार बराबर भागों में इसलिए बांट रहे हैं क्योंकि हम लोगों को हर तार का जो प्रतिरोध है वो स्मॉल are दिया हुआ है, और प्रतिरोध अगर सब जगह बराबर है तो उसमें बहने वाली विद्युत धारा भी क्या होगी, बराबर होगी। ठीक है, तो ये हो गया। तो ये समझ में आया कि नहीं आया कि नहीं सभी को समझ में? अब इतना अगर क्लियर है तो आपको क्या निकालना है, यहाँ पर घन का तुल्य प्रतिरोध निकालना है। तो तुल्य प्रतिरोध का मतलब ये आर ए बी निकालना है। ठीक है, तो आर ए बी निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप ध्यान से समझना, यहाँ पे आर ए बी निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो कि जो ये वाला सिरा है, ठीक है, इसके सापेक्ष क्या आरोपित होगा, ये वाला जो सिरा है इसके सापेक्ष आपका जो है दो सिरों के सापेक्ष क्या होता है, विभवांतर होता है। विभवांतर कहां पर होता है, क्या होता है, जैसे इसको मैं मिटा रही हूं, ठीक है, ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। जैसे कि मान लो कि ये पूरा सिस्टम है आपका, ठीक है, ये पूरा सिस्टम है जो मैंने ऐसे बना दिया एक डब्बे में। सिस्टम का मतलब एक निकाय है पूरा, एक जो ये पूरा घन है आपका, ठीक है, ये पूरा घन है और ये टर्मिनल है आपका सिरा ए और बी। तो है क्या, इस दोनों के सापेक्ष जो है विभवांतर होगा तभी तो विद्युत धारा बहेगी। ओम के नियम से हम लोगों ने पढ़ा है कि दो सिरों के सापेक्ष अगर हम लोग क्या लगाते हैं, विभवांतर आरोपित करते हैं तो क्या होती है, वहां पे उस तार में विद्युत धारा बहती है। ठीक है, तो अगर आई विद्युत धारा बह रही है तो इनके सापेक्ष जो है ए और बी सिरे के सापेक्ष विभवांतर वी होगा। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इनके सापेक्ष हम लोग जो है हमारा जो किरचॉफ का नियम हम लोगों ने पढ़ा था, तो किरचॉफ के नियम से हम लोग यहाँ पर जो है किरचॉफ का विभवांतर नियम लगाएंगे, केवीएल जिसको हम लोग बोलते हैं। तो केवीएल लगाएंगे तो इसमें करना क्या होगा, हम लोगों को धारा गुणा प्रतिरोध, मतलब कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था, कल ही तो पढ़ा था, इसके पहले, सॉरी इसके पहले वाली क्लास में तो पढ़ा था, धारा और प्रतिरोध का जो गुणनफल है उन सब का बीजगणितीय योग क्या होता है, उन सब का बीजगणितीय योग बराबर शून्य होता है, है ना। तो यहाँ पे जल्दी से लगाओ, यहाँ पे कैसे लगाओगे आप विभवांतर, यहाँ से शुरू करते हैं माइनस वी से, ठीक है, माइनस वी, और यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से विद्युत धारा आ रही है, ये हो जाएगा प्लस आई बटे तीन गुणा स्मॉल are, छोटा आर, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा प्लस यहाँ पर, क्योंकि देखो विद्युत धारा की दिशा में चल रहा है तो विद्युत धारा की दिशा में हम धन लेते हैं और विद्युत धारा के विपरीत दिशा में हम ऋण लेते हैं, और यहाँ से चलना हम शुरू किए हैं, यहाँ पर हम लूप लगाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले माइनस we लिया, आई बटे तीन गुणा आर लिया, आई बटे छह गुणा आर, फिर क्या हो जाएगा, आई बटे तीन गुणा आर बराबर क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, v को हम लोग एक तरफ पक्षांतर कर दिए और अगर हम v को एक तरफ पक्षांतर कर दिए तो हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, v बराबर आई बटे तीन आर प्लस आई बटे छह आर प्लस आई बटे तीन आर। ठीक है, अब हमारा ओम के नियम से क्या होता है, V equals to V equals to क्या होगा, कैपिटल आई और कैपिटल आर। ठीक है, ये जो कैपिटल आर है वही क्या है हमारा तुल्य प्रतिरोध, इसको आर इक्विवेलेंट या फिर आर ए भी, भी लिख सकते हैं। अब इस वैल्यू को अगर हम लोग यहाँ पर रख देंगे, ठीक है, तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध मिल जाएगा। ये इक्वेशन मैं नेक्स्ट पेज में लिख रही हूँ, प्लीज आप लोग ध्यान से देखना। क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये हो जाएगा आपका आई आर ए बी और बराबर क्या हो जाएगा, आई बटे तीन आर प्लस आई बटे छह आर प्लस आई बटे तीन आर. हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग विद्युत धारा को कॉमन निकाल के लिख सकते हैं, आई आर भी कॉमन निकाल लो, चलो एक बटे तीन प्लस एक बटे छह प्लस एक बटे तीन। लघुत्तम समापवर्त निकालने के लिए तैयार रहो, ठीक है, लघुत्तम निकालने के लिए तैयार रहो, जल्दी से सॉल्व हो जाएगा फिर आपका क्वेश्चन। ये आई और आई कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, आर ए बी बराबर ये स्मॉल are आ गया और इसका अगर लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे तो ये सबसे पहले क्या हो जाएगा, बटे में छह हो जाएगा और यहाँ पे दो प्लस एक प्लस दो कितना हो गया, ये पांच बटे छह हो गया। क्या हो गया, पांच बटे छह आर. तो आपका तुल्य प्रतिरोध निकल गया। इतना भी कठिन नहीं है जितना जटिल ये दिख रहा था, काफी आसान है। अगर नहीं समझ में आएगा तो प्लीज आप ये जो हिस्सा है इस वीडियो का उसको आप दो बार तीन बार देखो। अगर नहीं समझ में आएगा तो दो बार तीन बार देखना ही पड़ेगा, आपको टाइम मैनेज करना ही पड़ेगा और कोई चारा नहीं है। ठीक है, ध्यानपूर्वक देखोगे तो समझ में आएगा, दिमाग को फोकस करके देखोगे तो जल्दी समझ में आएगा। और देखो टाइम मैनेज करना, टाइम मैनेज करने का सबसे अच्छा उपाय है दिमाग को ज्यादा से ज्यादा फोकस्ड रखना, क्योंकि एक ही बार में अगर चीजें समझ में आ जाएंगी तो बचे हुए टाइम का आप उपयोग कर सकते हो प्रैक्टिस और रिविजन में। ठीक है, तो ये मैंने बता दिया, ये आपका तुल्य प्रतिरोध निकल गया। इस वाले क्वेश्चन के लिए क्या आ गया तुल्य प्रतिरोध, आर ए बी बराबर पांच बटे छह आर, यही आपका क्या है आंसर है फाइनल। काफी ज्यादा टाइम लग गया इस न्यूमेरिकल में, प्लीज जल्दी से नोट कर लो, जल्दी से फटाफट सबके कॉपी में नोट होना चाहिए। भाई विद्युत सेल के बारे में भी पढ़ना है, जल्दी भाई जल्दी, इसीलिए मैंने कहा था कि एटलीस्ट होमवर्क कर लेना।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं, ज्यादा समय ना लेते हुए फटाफट से कवर करेंगे। प्रदर्शित विद्युत परिपथ के लिए किरचॉफ परिपथीय नियम का समीकरण लिखिए जिनके हल से तीन प्रतिरोधों में धारा का मान प्राप्त होता है। क्या है? जिनके हल से तीन प्रतिरोधों में धारा का मान प्राप्त होता है। मतलब कि हम लोगों को यहाँ पे जो है तीन प्रतिरोध दिए हुए हैं। ये है हमारा दो ओम का प्रतिरोध, ये है चार ओम का प्रतिरोध और ये कितना दिया हुआ है, I think ये आठ ओम का प्रतिरोध है। कितना है? आठ ओम का प्रतिरोध है और ये दस वोल्ट और ये क्या है, बारह वोल्ट है। अब हम लोगों को यहाँ पे किरचॉफ के परिपथीय नियम का मतलब क्या है, लूप वाला जो नियम है उससे हम लोगों को करना क्या है, यहाँ पर किरचॉफ के परिपथीय नियम से जो है तीन प्रतिरोधों में धारा का मान प्राप्त करना है। तीन जो प्रतिरोध दिए हैं वहां पर, और केवल और केवल समीकरण लिखना है और समीकरण को हल नहीं करना है, ठीक है। तो इसको आप लोग जो है ना दोनों ही तरीके से सॉल्व कर सकते हो। आ, बेहतर है हम इसको लूप नियम से सॉल्व करें। देखो यहाँ पे आप लोगों को परिपथीय नियम बोला है तो लूप के नियम से ही सॉल्व करो। यहाँ पे आप लोगों को दो लूप दिए हुए हैं, ठीक है, दो लूप दिए हुए हैं, जैसे कि ये धन और ये ऋण, ये धन ये ऋण। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ से मान लो जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है वो उसको हम I one ले लेते हैं। अब यहाँ से जो विद्युत धारा प्रवाहित होगी ना उसकी दिशा इधर कैसे होगी ये कैसे पता चलेगा, तो विद्युत धारा प्रवाह का प्रवाह हमेशा धनात्मक सिरे से शुरू होता है और ऋणात्मक सिरे पे खत्म होता है। इस वजह से हम लोग धारा का प्रवाह जो है इस दिशा में बनाते हैं। इसको आई टू लिख देते हैं। क्या करते हैं इसको, मान लो कि आई टू लिख देते हैं, ठीक है। तो अब हो क्या रहा है यहाँ पर, यहाँ पर मान लो कि यहाँ से I2 धारा प्रवाहित हो रही है, इधर I1 जा रहा है, ठीक है। तो आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पर क्या है, एक संधि है, इधर से I2 आया, इधर I1 गया और एक सिरा इधर भी है, ठीक है। तो होगा क्या कि यहाँ पर, यहाँ पर मान लो कि यहाँ पर भी क्या होगा, मान लो कि यहाँ पर भी जो है विद्युत धारा इस तरीके से जा रही है। अब यहाँ पर हम लोग दिशा जो चाहे वो ले सकते हैं, जो दिशा लेंगे उसके अनुसार हम लोगों को यहाँ पे लिखना पड़ेगा। इसको मैं मिटा रही हूँ, इसके बजाय मैं इसको क्या कर रही हूँ, ये आठ हूँ और ये इधर इस डायरेक्शन में कर रही हूँ, ठीक है। इस डायरेक्शन में ऐसे कर रही हूँ तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कि आई टू धारा जो है दो भागों में बट रही है, एक I one में और इधर जो जा रही है उसको मैं लिख लेती हूँ क्या, I two minus I one. कैसे लिखा मैंने ये I two minus I one, क्योंकि आई टू धारा बह रही है, दो भागों में बट रही है, एक तरफ I one जा रही है, दूसरे तरफ जो जाएगी वो क्या हो जाएगी, अगर इस कुल धारा में से इस I one को मैं माइनस कर दूं तो वो धारा जो है इस हिस्से में जाएगी, वो धारा कहाँ जाएगी, इस हिस्से में जाएगी। इस चीज को आपको समझना है, समझ नहीं आएगा, ठीक है, तो बिल्कुल आपको इस चीज को जरूर समझना है। ये क्या है, संधि है, संधि हिस्सा है। और यहाँ पे अगर हम लोगों को समीकरण लिखना है तो क्या कैसे लिख सकते हैं यहाँ पे हम लोग समीकरण, इसका डायरेक्शन भी चेंज कर रही हूँ क्योंकि हमारे जो धारा की दिशा है वो इधर तरफ है, है ना। तो यहाँ से हम लोग मान लो कि पहले लूप वन के लिए अगर मैं इक्वेशन लिखूं, लूप वन के लिए तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस टेन बराबर, यहाँ से चलना शुरू कर रही हूँ मैं, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा क्या, टू आई वन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस क्योंकि इधर से आ रही हूँ ना, चार ओम और ये क्या हो जाएगा I two minus I one हमारा करंट है, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं समीकरण को, इस दस को पक्षांतर कर दो सबसे पहले तो राइट साइड में पक्षांतर कर दी, दो I one और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस चार I one है ना, और ये क्या हो गया माइनस चार आई टू, ये हमारा क्या हो गया समीकरण हो गया, एक समीकरण हमारा ये हो गया, ठीक, जिसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, इन दोनों को जोड़ेंगे तो छह I one हो जाएगा माइनस चार आई टू बराबर दस, तो एक समीकरण तो ये हो गया। अगर मैं क्या करूंगी लूप दो में, ठीक है, जो सेकंड वाला ये क्या है लूप टू है और ये क्या है लूप वन, ठीक है। अब लूप दो में अगर मैं लगाऊंगी तो क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस बारह, ये बराबर शून्य था, ठीक है, माइनस बारह और यहाँ पे चार ओम है ना, प्लस चार I two minus I one, फिर यहाँ पे क्या आ रहा है आठ, आठ ओम, ठीक है। तो इस आठ ओम में जो है आई टू धारा ही बह रही है, क्योंकि यहाँ से जो है बहकर वापस से यहाँ पे आएगी तो ये आएगी क्या आई टू ही आएगी, तो ये क्या हो जाएगा प्लस आई टू बराबर शून्य। अब इस इक्वेशन को, समीकरण को हम लिख सकते हैं क्या, बारह को पक्षांतर कर देंगे, ये हो जाएगा चार आई टू माइनस, अलग अलग कर देते हैं, चार आई टू माइनस चार I one plus आठ आई टू बराबर बारह। यहां से क्या हो जाएगा ये, ये हो जाएगा क्या बारह आई टू माइनस चार I one बराबर बारह बराबर क्या हो जाएगा ये दूसरा इक्वेशन, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, दो इक्वेशन है हमारे पास, तो गणित का अगर तुम लगाओगे ए बी ए बी वाला कभी तो सॉल्व किए होगे गणित में, इस तरीके से दो समीकरण सॉल्व किए होगे, दोनों समीकरणों को सॉल्व करोगे तो I one और आई टू का भी मान निकल जाएगा और तीनों प्रतिरोधों के सापेक्ष आप लोगों का जो है विद्युत धारा का मान भी प्राप्त हो सकता है। पर हम लोगों को क्योंकि बोला है कि समीकरण को हल नहीं करना तो मत करो, समीकरण को हल करोगे तो भी अच्छी बात है। अब इतना ही बताऊंगी मैं आपको, अप्रोच बता दी हम लोगों ने, परिपथीय नियम लगाया, लूप का नियम लगाया किरचॉफ के, तो बिल्कुल इस चीज की प्रैक्टिस आपको करनी है, बार बार करके देखना है। धन ऋण में बार बार गलती होता है तो प्लीज इस बात का आप लोगों को क्या करना है, ध्यान रखना है। अगले सवाल पे आ जाते हैं। अगला सवाल बहुत ही सरल है। यहाँ पे आप लोगों को क्या दिया हुआ है, परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, उसका मान ज्ञात करने के लिए बोला है। तो ये 30 वोल्ट का यहाँ पे विभवांतर लग रहा है, ये धनात्मक ये ऋणात्मक दिशा होगी, तो धन से ऋण की तरफ ही विद्युत परिपथ में विद्युत धारा बहती है।
एक ओम, दो ओम, तीन ओम का प्रतिरोध है आप लोगों का, ठीक है। तो सबसे पहली बात यहाँ पे V बराबर क्या होगी, I R, और यहाँ पे जो R है वो क्या होगा, तुल्य प्रतिरोध होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि श्रेणी क्रम में तीन प्रतिरोध जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इनका तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, इनका जो तुल्य प्रतिरोध है सिंपली इसको हम लोग जोड़ देंगे, क्या करेंगे, एक प्लस दो प्लस तीन बराबर क्या हो जाएगा, टोटल छह ओम का तुल्य प्रतिरोध आ जाएगा। हमको निकालना क्या है, विद्युत धारा निकालनी है, एकदम सिंपल है ये तो बहुत आसान है। हमको विद्युत धारा निकालनी है तो V equals to I R equivalent हमारे पास है, यहाँ से विद्युत धारा के लिए हम लिख सकते हैं I बराबर V by are equivalent, और आपको V का मान विभवांतर दिया हुआ है 30 वोल्ट और आर इक्विवेलेंट हम लोगों ने निकाल लिया छह, सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा, छह पंचे तीस, पांच एम्पियर की विद्युत धारा। ये तो बहुत ही आसान था, ये तो हर किसी ने सॉल्व कर लिया होगा, I am sure, ठीक है। चलो मैंने होमवर्क क्वेश्चन भी सॉल्व करवा दिया भाई, टाइम काफी ज्यादा हो गया, विद्युत सेल पढ़ना है हमको, आ, कोशिश करेंगे जितना आ, जो है कंटेंट आज हमारा टॉपिक का कवर हो जाए कर लेंगे, ठीक है। जो रह जाएगा उसको सेलों के संयोजन के साथ पढ़ लेंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है, कोई लोड की बात नहीं है। लगभग एक घंटे की क्लास होगी ही होगी, तो बिल्कुल आप लोगों को क्लास में बने रहना है, कहीं नहीं जाना है। न्यूमेरिकल सभी को समझ में आना चाहिए, जो भी हिस्सा समझ नहीं आएगा दोबारा देखना है, क्या करना है, दोबारा देखना है, चार बार लिख के प्रैक्टिस करना है, ठीक है। मेरे स्टूडेंट्स यही करते हैं और आपको, आप भी मेरे ही स्टूडेंट हो, आपको यही करना है। अगर नहीं समझ में आता है तो दो बार देखना है और चार बार लिख के प्रैक्टिस करना है, ठीक है। चलो तो विद्युत सेल शुरू करते हैं हम लोग। क्या समझते हो आप लोग विद्युत सेल से, ठीक है, क्या समझते हो आप लोग विद्युत सेल से, कौन बताएगा मेरे को? क्यों भाई जल्दी फटाफट, कौन बताएगा, कौन बताएगा, सबके कमेंट्स देख रही हूं मैं, जल्दी बताओ विद्युत सेल से क्या समझते हो? तो भाई सेल एक ऐसी युक्ति है जिसका इस्तेमाल हम लोग ऊर्जा प्राप्त करने के लिए करते हैं। कैसी ऊर्जा प्राप्त करने के लिए करते हैं? विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए करते हैं। जैसे कि आप क्या करते हो, घड़ी में बैटरी लगाते हो, सेल लगाते हो, ठीक है, उससे क्या मिलती है, विद्युत ऊर्जा मिलती है, जिसकी वजह से टिक टिक करके आपकी घड़ी चलती है। बहुत सारी ऐसी चीजें चीजें हैं, जैसे कि बहुत सारे खिलौने हैं जो विद्युत सेल के माध्यम से चलते हैं, ठीक है। बिल्कुल आप लोगों के सामने मैं यहाँ पर माइक लगाई रखी हूँ, यहाँ पर माइक लगाई हुई हूँ, ये भी जो है आप लोगों के विद्युत सेल की सहायता से ही चल रही है, ठीक है। ये देख सकते हो आप लोग, बिल्कुल ये विद्युत सेल ही लगा हुआ है आप लोगों का, ठीक है। और तभी जो है इससे मेरे को मतलब इस वायर में विद्युत ऊर्जा प्राप्त हो रही है और मेरी आवाज आप लोगों को सुनाई दे रही है, ठीक है। तो ये क्या है, विद्युत सेल है। और विद्युत सेल में होता क्या है, विद्युत सेल में हम रासायनिक क्रिया करवाते हैं। क्या करवाते हैं, रासायनिक अभिक्रिया करवाते हैं। रासायनिक अभिक्रिया करवा करके हम विद्युत सेल में विद्युत धारा उत्पन्न करते हैं, जिससे हम लोगों को क्या प्राप्त होती है, विद्युत ऊर्जा प्राप्त होती है। जो मैं बोल रही हूँ प्लीज नोट डाउन करो कि विद्युत सेल में हम क्या करवाते हैं, रासायनिक अभिक्रिया से विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप धारा प्राप्त होती है, जिसकी वजह से हमको ऊर्जा मिलती है, जिसका उपयोग हम लोग जो है हमारे जो इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट या फिर जो भी इंस्ट्रूमेंट है, यंत्र है, उनको चलाने के लिए हम करते हैं। कैमरे में भी बिल्कुल सेल लगा हुआ है, तो सेल हर जगह इस्तेमाल हो रहा है, विद्युत सेल ही इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है।
अब यहाँ पे हम लोग रासायनिक अभिक्रिया करा रहे हैं तो इसका मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर, यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया से क्या हो रही है, रासायनिक ऊर्जा जो है वो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो रही है, ठीक है। रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो रही है। जैसे इसके पहले आप लोगों ने इलेवेंथ में पढ़ा होगा कि यांत्रिक ऊर्जा जो है विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है, मशीन्स में, जनरेटर में, ठीक है। और हम क्या करते हैं, विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं उससे, ठीक। अब यहाँ पे रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कैसे हो रही है, कैसे हो रही है, ठीक है, तो इसको हम लोग समझेंगे, बिल्कुल समझेंगे। और क्या जान सकते हो आप लोग, सेल आप लोगों ने देखा है कैसे कैसे टाइप का सेल होता है, पेंसिल सेल होता है, बड़ा सेल होता है, छोटा सेल, अलग अलग शेप में भी पाया जाता है। तो वो हमारे आ, मतलब आ, हमारा जो डिमांड है, हमको जो जरूरत है उसके ऊपर निर्भर करता है। जब हम लोगों को ज़्यादा वोल्टेज चाहिए होता है, ज़्यादा ऊर्जा चाहिए होती है, तो हम लोग बहुत सारे सेल्स को क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, जो बिल्कुल सेलों के संयोजन में आप लोग पढ़ोगे तो हम लोगों को ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है, ठीक है, ज्यादा मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है। तो ये सारी चीजें जो है हम लोग करते हैं। अब ये जो सेल है इसमें रासायनिक ऊर्जा, वैसे आप लोग केमिस्ट्री में भी पढ़े होगे, है कि नहीं, किसको किसको याद है केमिस्ट्री में आप लोगों ने इस तरीके से विद्युत अपघट्य का नाम सुना होगा, आप लोगों ने विद्युत सेल का नाम सुना होगा। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, एक कांच का जार लेते हैं, इस कांच के जार में क्या करते हैं हम लोग, दो जो है इलेक्ट्रोड लेते हैं। क्या करते हैं, दो इलेक्ट्रोड लेते हैं, एक धनात्मक एक ऋणात्मक इलेक्ट्रोड, ठीक है, एक धनात्मक इलेक्ट्रोड और एक ऋणात्मक इलेक्ट्रोड। अब होता क्या है कि इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक अंदर में एक कुछ लिक्विड भरते हैं। ये लिक्विड क्या कहलाता है, विद्युत अपघट्य कहलाता है। क्या कहलाता है, विद्युत अपघट्य कहलाता है। तो विद्युत अपघट्य के रूप में हम लोग बहुत प्रकार के अलग अलग लिक्विड्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। विद्युत अपघट्य के रूप में किसको किसको इस्तेमाल करते हैं ये भी आप लोगों को केमिस्ट्री में जरूर पता होगा, बिल्कुल नहीं पता है तो पढ़ना है आपको बिल्कुल, ठीक है। सो अब होगा क्या इसमें, होगा क्या, इस विद्युत अपघट्य की उपस्थिति में, किसकी उपस्थिति में, विद्युत अपघट्य की उपस्थिति में यहाँ पर क्या होगी, रासायनिक क्रिया होगी। रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप क्या होगा कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड में क्या होगा, विद्युत धारा, मतलब कि एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड में क्या होगा, आयंस ट्रांसफर होंगे। क्या होंगे, आयंस ट्रांसफर होंगे, मतलब कि विद्युत आवेश ट्रांसफर होंगे। और विद्युत आवेश के स्थानांतरण के कारण ही हम लोगों को यहाँ पे क्या प्राप्त होगा, विद्युत धारा प्राप्त होगी। कहाँ पर, इनके धनात्मक और ऋणात्मक सिरों से धन से ऋण की तरफ प्राप्त होगा। धनात्मक तथा ऋणात्मक सिरे में धन से ऋण की तरफ प्राप्त होता है। यही क्या कहलाता है, हमारा विद्युत सेल कहलाता है। बिल्कुल आप लोग यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हो, कांच की एक जार ली गई है, यहाँ पर एक जो है ये आप लोगों का कैथोड है और ये जो है आप लोगों का क्या है, धनात्मक सिरा आप लोगों का क्या कहलाता है, कैथोड कहलाता है। और ऋणात्मक सिरा आप लोगों का क्या कहलाता है, एनोड कहलाता है। और यहाँ पर एनोड के रूप में जो है यहाँ पर कॉपर का छड़ लिया गया है और यहाँ पर कैथोड के रूप में जो है जस्ते का छड़ लिया गया है। अलग अलग सेल में आप लोगों को अलग अलग चीजें देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि सेल में भी बहुत सारे टाइप्स के सेल आते हैं, डैनियल सेल और डैनियल सेल और क्या क्या होता है, वोल्टिया सेल, लेक्लांसे सेल और बहुत सारे अलग अलग नाम होते हैं, ठीक है। सो इस पे बहुत ज्यादा नहीं जाना है, कॉन्सेप्ट को बस इतना समझना है कि एक धन धनायन और एक ऋणायन, दो छड़ होंगे हमारे पास, जिसमें क्या होगा, एक छड़ से दूसरे छड़ में क्या होंगे, आयन जो है वो ट्रांसफर होंगे। किसके मौजूदगी में, विद्युत अपघट्य के मौजूदगी में। विद्युत अपघट्य भी क्या है, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके अलावा और भी बहुत सारे विद्युत अपघट्य पदार्थ होते हैं जिनको हम लोग विद्युत अपघट्य के रूप में इस तरीके से सेल्स में जो है इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप विद्युत ऊर्जा जो है उत्पन्न होती है, जिससे हमको विद्युत धारा प्राप्त होती है। बहुत सारी चीजें ऑपरेट करते हैं हम, जैसे कि माइक में क्या हो रहा है, ये विद्युत धारा प्राप्त हो रही है, जिसकी वजह से मेरी आवाज आप लोगों तक के ट्रांसफर हो पा रही है, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल लिख सकते हो यहाँ पे डेफिनेशन। विद्युत सेल एक ऐसी युक्ति है जहां पर रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में अथवा विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। विद्युत सेल रासायनिक अभिक्रिया से विद्युत धारा उत्पन्न करता है। कैसे उत्पन्न करता है? रासायनिक अभिक्रिया से विद्युत धारा उत्पन्न कर सकता है। आ, कर सकने वाला क्या होता है, यंत्र होता है, एक प्रकार का यंत्र है जो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या कर रहा है, परिवर्तित कर रहा है। विद्युत सेलों को विद्युत रासायनिक सेल भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रही है, रासायनिक अभिक्रिया हो रही है, जिसकी वजह से इसको क्या कहते हैं, रासायनिक सेल कहते हैं। विद्युत ऊर्जा के प्रकार भी होते हैं, आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर दो अलग अलग प्रकार है विद्युत ऊर्जा के। देखने से क्या समझ में आ रहा है, ठीक है, क्या समझ में आ रहा है, कोई बता सकता है? देखो सबसे पहले तो एक सेल इसमें से प्राथमिक सेल कहलाता है, दूसरा द्वितीयक सेल कहलाता है। पर यहाँ पे समझना, एक सेल, यहाँ पे एक सेल जो है वो एक ऐसा सेल है जैसे कि आप लोग घड़ी वगैरह में सेल लगाते हो तो होता क्या है कि हर बार आप लोगों को नया सेल खरीद के लाना पड़ता है। एक बार लगाते हैं तो वो खत्म हो जाता है, जब मतलब उसका सेल खत्म हो जाता है तो नया सेल लेकर के आना पड़ता है। होता है कि नहीं होता है ना? यस या नो, जल्दी से बताओ, ठीक है। और एक सेल यहाँ पर ये दिख रहा है कि यहाँ पर आपको तार भी दिख रहा है, मतलब कि यहाँ पर ये क्या है, किसका साइन है, चार्जिंग का साइन है, ठीक है। तो कौन कौन अपना मोबाइल चार्ज करके मेरी क्लासेस देख रहा है यहाँ पे, आप में से कौन कौन मोबाइल चार्ज करके मेरी क्लासेस देख रहा है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि मोबाइल के अंदर क्या होती है, मोबाइल के अंदर जो है वो बैटरी होती है, और इस बैटरी को क्या करना पड़ता है, चार्ज करना पड़ता है, और बार बार चार्ज करने से भी ये वापस से इसकी बैटरी फुल हो जाती है, और फिर से इस्तेमाल करते हैं, फिर बैटरी खत्म होती है, फिर फुल हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे दो प्रकार दिख रहे हैं हम लोग हम लोगों को। तो ये वाला जो हमारा प्रकार है ये क्या कहलाता है, ये हमारा कहलाता है प्राथमिक सेल। क्या कहलाता है ये हमारा प्राथमिक सेल, और ये क्या कहलाता है हमारा द्वितीयक सेल। प्राथमिक सेल का मतलब आप लोगों को समझ में आ रहा होगा डायग्राम देखकर ही कि एक बार ही हम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, दोबारा इस्तेमाल नहीं कर सकते, एक बार में खत्म हो जाता है। द्वितीयक सेल को हम कितनी बार भी बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मोबाइल में मेरे को ऐसी बैटरी लगाना पड़े जिसको एक बार लगाने के बाद, मतलब एक बार मैं लगाऊं फिर उसके बाद मेरे को दूसरा लगाना पड़े, तो ऐसे में तो फिर हो गया सत्यानाश, पापा तो मोबाइल खरीदने ही नहीं देंगे फिर अभिषेक को, है कि नहीं बेटा अभिषेक? क्यों भाई? तो भी ऐसा नहीं होता है। क्या होता है, ऐसा नहीं होता है। इसीलिए क्या करा जाता है, अब रोज तो तुम बैटरी नहीं खरीदोगे ना मोबाइल को चार्ज रखने के लिए, इसीलिए उसको ऐसा बैटरी बनाया गया जिसको हम बार बार क्या कर सके, चार्ज कर सके, ठीक है। और बिल्कुल मतलब हम लोग भी, जैसे कि अब हम लोग का काम होता है रोज का पढ़ाना है और हम लोगों को इस माइक को ऑपरेट करने के लिए रोज सेल चाहिए, ठीक है। तो ये जो सेल है किसका है, ड्यूरा सेल, इस सेल का नाम है, ठीक है। तो इस सेल को रोज खरीद के नहीं लगाएंगे ना भाई, रोज खरीद इकोनॉमिक नहीं होगा, मतलब कि खर्चा बहुत हो जाएगा, तो भाई इतना भी खर्चा नहीं कर सकते ना, क्योंकि मतलब अब ये छोटे छोटे खर्चे ही रोज रोज सेल तो नहीं बदल सकते। आप घड़ी का सेल रोज रोज बदल सकते हो क्या? नहीं। तो घड़ी में हम लोगों को इतनी ज्यादा विद्युत ऊर्जा चाहिए नहीं होती है, तो इसलिए उतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। साल छह महीने में एक बार बदलना होता है तो कोई लोड नहीं होता, ठीक है। तो वहां पे हम लोग प्राथमिक सेल का इस्तेमाल करते हैं। पर जैसे कि ये जो मैंने आपको सेल दिखाया अपने माइक का, ये भी हमारा द्वितीयक सेल है। ये जो है चार्ज होके वापस से डिस्चार्ज होता है, फिर से अगेन हम इसको क्या करते हैं, दोबारा चार्ज करते हैं, फिर से वापस से डिस्चार्ज होता है। तो ये निरंतर प्रक्रिया जो है वो चलती रहती है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने क्या पढ़ा, सेल के हम लोगों ने दो प्रकार पढ़े, जिसमें एक जो है आप लोगों का क्या है, प्राथमिक सेल है, दूसरा क्या है, द्वितीयक सेल है, ठीक है। प्राथमिक सेल में क्या हो रहा है, प्राथमिक सेल जो है एक बार ही इस्तेमाल हो सकता है, जबकि द्वितीयक सेल को हम लोग क्या कर सकते हैं, कई बार इस्तेमाल कर सकते हैं, कई बार इस्तेमाल कर सकते हैं, बार बार इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी, आ, लिख लो आप लोग, डैनियल सेल, ठीक है, काफी फेमस सेल का नाम है, केमिस्ट्री में तो आप लोगों ने डिटेल पढ़ा होगा, डैनियल सेल। और इसके अलावा और क्या नाम है इसका, सेकंड नाम है लेक्लांशे वोल्टिया, है ना। एक तो होता है वोल्टीय सेल और एक होता है लेक्लांशे सेल। कुछ बच्चे प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाते हैं अपने स्कूल में, तो वो लोग डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के जो है सेल का इस्तेमाल करते होंगे। और आगे चल के आप लोग कल को इंजीनियरिंग करोगे या फिर किसी भी फील्ड में जाओगे, वहाँ पर मे भी हो सकता है कि आप लोगों कुछ इस तरीके से आ, मतलब इक्विपमेंट्स बनाओ, यंत्र बनाओ, तो वहाँ पर आपको समझ में आएगा। और बहुत सारा है डिटेल में, इतना डिटेल में नहीं जाना है, जितना अगर ट्वेल्थ में आपको पढ़ना है उतना ही। थ्योरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भी नहीं, जो इंपॉर्टेंट है वो न्यूमेरिकल से इससे रिलेटेड आता है, या तो फिर आएगा आप लोगों का आंतरिक आंतरिक प्रतिरोध का डेरिवेशन। तो हम लोग ना इसको बहुत लंबा नहीं खींचेंगे, जल्दी जल्दी फटाफट से आगे बढ़ जाएंगे। जो कई बार सेल इस्तेमाल की जाते हैं, ठीक है, वो क्या कहलाते हैं, जैसे कि कई घरों में क्या होते हैं, इन्वर्टर्स पाए जाते हैं, इन्वर्टर का इस्तेमाल करते हैं। इन्वर्टर का इस्तेमाल क्या क्यों करते हैं, जैसे कि लाइट जब रहती है ना, पावर कट जब नहीं होता है, तब इन्वर्टर जो है वो क्या होता है, चार्ज हो जाता है। जैसे ही पावर कट होता है, लाइट गोल हो जाता है, बिजली चली जाती है, तो क्या होता है, वो इन्वर्टर की सहायता से हम लोग क्या करते हैं, अपने घर को जो है बिजली देते हैं, विद्युत ऊर्जा देते हैं, और सारे पंखे लाइट कम से कम जो जरूरी है आवश्यक चीजें वो हम चलाते हैं। वो इन्वर्टर हो गया आपका, मोबाइल फोन का हो गया, है ना।
मोबाइल फोन का बैटरी सेल, मोबाइल फोन का सेल, इस माइक का सेल, इस तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल है। ठीक, चलो तो ये तो हो गया आप लोगों का विद्युत सेल, विद्युत सेल के प्रकार। और बिल्कुल आप इसको फटाफट से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जो चीजें मैंने बताई है सिर्फ वही चीजें हैं कि बाह्य परिपथ में धारा ली जाती है, निरावेशित होता है। क्या होता है? केवल और केवल निरावेशित। इसका मतलब क्या होता है? निरावेशित का मतलब होता है कि केवल और केवल बैटरी जो है डिस्चार्ज होती है। क्या होती है? बैटरी केवल डिस्चार्ज होती है, वापस से चार्ज नहीं किया जा सकता। जबकि इसको क्या कर सकते हैं हम? निरावेशित और आवेशित दोनों कर सकते हैं, मतलब कि इसको चार्ज भी कर सकते हैं, डिस्चार्ज भी कर सकते हैं। देखो है शुद्ध हिंदी का वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है, पर हम लोग अपने जनरल लाइफ में क्या करते हैं? चार्जिंग और डिस्चार्जिंग। अरे फोन डिस्चार्ज हो गया, अरे फोन को चार्ज कर ले, अरे यार पांच परसेंट होने तक के फोन को क्यों मतलब कि पूरा सड़ो लेते हो, है ना। टाइम से चार्ज कर लिया करो, जब थर्टी फोर्टी परसेंट रहता है तो ऐसा जनरली कई बच्चे गाली खाते हैं, डांट खाते हैं, है कि नहीं। तो बस वही चीजें लिखाई है। ये एक बार पूर्णतः निरावेशित हो जाने के बाद दोबारा उपयोग में नहीं लाया जा सकता। ठीक है, इनमें क्या करना पड़ता है हम लोगों को, दूसरा विद्युत अपघट बदला बदलना पड़ता है। तो पर इतना सेल का हम लोग अपघट तो बदलने बैठेंगे नहीं, हम क्या करते हैं नया सेल खरीद लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे जो है बार बार हम लोग उसको पुनः आवेशित कर सकते हैं, निरावेशित कर सकते हैं। और अब जाहिर सी बात है केवल और केवल एक ही साइड अभिक्रिया हो रही है तो अनुत्क्रमणीय, और ये क्या है दोनों तरफ हो रही है, चार्ज भी हो रहा है डिस्चार्ज भी हो रहा है, तो ये क्या हो रहा है उत्क्रमणीय। यहाँ पे क्या हो रहा है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। और क्योंकि हम लोग चार्जिंग और डिस्चार्जिंग दोनों कर रहे हैं द्वितीयक सेल में, तो होगा क्या, एक बार जो है रासायनिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होगी और एक बार क्या होगा विद्युत ऊर्जा जो है वो रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होगी। ठीक है, अब ये इंपॉर्टेंट चीज है, आंतरिक प्रतिरोध अभी पढ़े नहीं हो, पढ़ोगे, स्मॉल are से प्रदर्शित करते हैं। प्राथमिक सोल का सेल का एक ओम दो ओम के लगभग का होता है, जब अभी पढ़ोगे तो समझना वहां पे। आ, और द्वितीयक सेल में क्या है बहुत कम होता है आंतरिक प्रतिरोध, क्योंकि क्षय कम होना चाहिए, आंतरिक प्रतिरोध कम होगा तभी तो ऊर्जा का क्षय कम होगा, तो इस हिसाब से उसको बनाया जाता है। अधिक प्रबल धारा प्राप्त नहीं करी जा सकती है। प्राथमिक सेल छोटा सेल होता है यार, हम लोगों को घड़ी में जो सेल लगाना होता है उसमें हम लोगों को बहुत ज्यादा अधिक प्रबल धारा की जरूरत ही कहाँ पड़ती है, पड़ती है क्या? नहीं पड़ती है ना। और यहाँ पर क्या होता है द्वितीयक सेल में प्रबल धारा प्राप्त करी जा सकती है। जैसे कि इन्वर्टर के लिए हम लोगों को प्रबल धारा चाहिए, अरे भाई प्रबल धारा मिलेगी इन्वर्टर में तभी तो हमारे घर का पंखा लाइट कूलर जो है चल पाएगा, है कि नहीं। आ, ये देखो ये तो एग्जाम्पल मैं ऑलरेडी लिखवा चुकी हूँ, आप बिल्कुल दोबारा लिख सकते हो। आ, ये सीसा संचायक सेल, ये लेड बैटरीज बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करी जाती है और सोलर प्रोजेक्ट्स वगैरह भी होते हैं, वहाँ पर भी सोलर प्रोजेक्ट्स में और बहुत सारी चीज़ें होती है जहाँ पर कि ये जो है इन्वर्टर्स में ये सीसा संचायक सेल जिसको हम लोग लेड बोलते हैं अंग्रेजी में, तो वो जो है इस्तेमाल होता है। ठीक, तो लिख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो फटाफट। ओके, अब हम बात करेंगे क्या, विद्युत वाहक बल के बात, बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे? विद्युत वाहक बल के बारे में। तो भाई अभी अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, सेल के बारे में पढ़ा। किसके बारे में पढ़ा? सेल के बारे में।
ठीक है, तो सेल में हम लोगों को क्या मिल रहा था, विद्युत ऊर्जा मिल रही थी। विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए या फिर विद्युत धारा प्राप्त करने के लिए हम लोग क्या कर रहे थे, सेल का उपयोग कर रहे थे। क्या कर रहे थे, सेल का उपयोग कर रहे थे। ठीक है, अब हो क्या रहा था कि जो हमारा सेल था यहाँ पर, ठीक है, इसमें जिसमें हम लोगों ने क्या भरा हुआ था, विद्युत अपघट्य भरा हुआ था। क्या भरा हुआ था, विद्युत अपघट्य भरा हुआ था। इस विद्युत अपघट्य में हम लोगों ने क्या किया था, दो इलेक्ट्रोड डाल रखा था, एक जो है कैथोड डाल रखा था हम लोगों ने और एक जो है हम लोगों ने एनोड डाल रखा था। तो यहाँ पे आयनों का स्थानांतरण आवेशन हो रहा था, विद्युत आवेशों का स्थानांतरण हो रहा था, जिसकी वजह से हम लोगों को विद्युत धारा प्राप्त हो रही थी। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो रहा था, सेल में हो रहा था। अब यहाँ पे विद्युत वाहक बल का रोल कैसे आएगा, विद्युत वाहक बल का रोल कैसे आएगा, तो देखो सबसे पहली बात यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे जैसे कि अब आय, आवेशित आयन, जैसे आप लोग पहला चैप्टर याद कर लो कि कोई आवेश क्या है, एक जगह से दूसरी जगह क्या होते हैं, जैसे कि ए बिंदु से बी बिंदु पर क्या हो रहा है, स्थानांतरित अगर हो रहे हैं, ठीक है, तो होगा क्या, एक आवेश को यहाँ पर एक से ए से बी तक के ले जाने के लिए यहाँ पे क्या होता है, कार्य करना पड़ता है। क्या होता है, कार्य करना पड़ता है। अब यहाँ पर ये जो सेल है, ठीक है, यहाँ पर अंदर में क्या हो रही है, अंदर में यहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। ठीक है, यहाँ पे रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप क्या है, जो आवेशों का स्थानांतरण जो हो रहा है, तो ये आवेशों का स्थानांतरण होगा, जिसकी वजह से यहाँ पर ये जो सेल है इसमें अंदर में क्या होगा, अंदर में ना ये ये कैथोड है आपका, ये एनोड है, ठीक है, अंदर में ना एनोड से कैथोड में जाएगा। कहां से जाएगा, एनोड से कैथोड में जाएगा, जिसकी वजह से जो आपका सेल है वो आवेशित हो पाएगा, चार्ज हो पाएगा। ठीक है, पर जब हम लोग इसमें बाहर में इस चार्ज बैटरी को हम लोग इस्तेमाल करेंगे विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए, ठीक है, तो वहां पर जब हम लोगों को विद्युत ऊर्जा प्राप्त करना पड़ेगा ना, तो बाहर में अगर मान लो कि मैं यहाँ पर कोई बल्ब जलाती हूँ, मान लो कि यहाँ पर क्या करती हूँ मैं, कोई बल्ब जलाती हूँ, ठीक है, तो ये बल्ब कैसे जलेगा, ये बल्ब जब जलेगा तो कैथोड से एनोड में क्या होगा, यहाँ पर आवेशों का स्थानांतरण होगा, जिसकी वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त होती है, विद्युत धारा प्रवाहित होती है, विद्युत धारा प्राप्त होती है। विद्युत धारा बाहर में हमेशा धन आयन से ऋण आयन की तरफ ही बहती है। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, सेल, सेल जो है हम लगा रहे हैं, जिसकी वजह से हम लोगों का यहाँ पे बल्ब क्या कर रहा है, ये बल्ब जो है जल रहा है, जल गया ये बल्ब, जल गया, जला लिए बल्ब, जला लिए, बन गया प्रोजेक्ट आपका, जला लिए, छोटा सा प्रोजेक्ट बल गया, जल गया, जल गया आपका बल्ब। दिमाग का भी बल्ब जला लो, क्लास में ध्यान दो, कौन कौन ध्यान दे रहा है क्लास में, ध्यान दे रहे हो ना, ध्यान से सुनो, विद्युत वाहक बल, ठीक है। तो हुआ क्या, यहाँ पर हम लोगों को सेल से विद्युत ऊर्जा प्राप्त हुई, जिसकी वजह से हम लोगों के जो हम लोगों ने जो भी यहाँ पर लगाया, जैसे बल्ब लगाया, तो इस बल्ब में विद्युत धारा प्रवाहित हुई, तो हमको क्या पता चला कि सेल के अंदर जो है आवेशों का स्थानांतरण जो है यहाँ पर कैसे हो रहा है, ऋणायन से धनायन की तरफ हो रहा है। और जबकि सेल के बाहर जब हम लोग जो है मतलब बैटरी को लगा रहे हैं, सेल को लगा रहे हैं, तो क्या होता है यहाँ पर धन से ऋण की तरफ क्या होती है, धन से ऋण की तरफ विद्युत धारा का प्रवाह होता है, ठीक। अब जब ये विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है, ठीक है, तो विद्युत धारा का प्रवाह कैसे हो रहा है, आवेशों के स्थानांतरण के कारण। जब आवेश यहाँ पर स्थानांतरित हो रहे हैं तो इनको करने के लिए क्या करना पड़ रहा है, कार्य करना पड़ रहा है। क्या करना पड़ रहा है, आवेशों के स्थानांतरण के लिए हम लोगों को कार्य करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर इस सेल में विद्युत वाहक बल किसको बोलते हैं, तो इस चीज को ध्यान से समझना कि सेल के अंदर, ठीक है, आवेशों को आवेशों को धन आयन से ऋण आयन, है ना, आवेशों को जो है धनायन से ऋण आयन तक के स्थानांतरित करने के लिए यहाँ पर क्या किया जा रहा है, सेल के द्वारा कुछ कार्य किया जा रहा है, ठीक है। तो अगर Q आवेश को स्थानांतरित कर रहे हैं, ठीक है, Q आवेश को स्थानांतरित कर रहे हैं, तो किसी Q आवेश को स्थानांतरित के कारण, स्थानांतरित करने के लिए सेल के द्वारा जो किया जाने वाला कार्य है, ठीक है, वो क्या कहलाता है आप लोगों का, विद्युत वाहक बल कहलाता है। और ये विद्युत वाहक बल हम लोगों को प्राप्त कैसे होता है, सबसे पहले बात तो इसको हम लोग ई से रिप्रेजेंट करते हैं। विद्युत वाहक बल को हम क्या करते हैं, ई से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ पर जो कार्य हम कर रहे हैं और कितने आवेश को हम लोग स्थानांतरित करने के लिए कार्य कर रहे हैं, ठीक है, तो इन दोनों के अनुपात से हम लोगों को यहाँ पर विद्युत वाहक बल का मान मिलता है। और इस विद्युत वाहक बल से ही हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, इस विद्युत वाहक बल की वजह से हम लोगों को विभवांतर प्राप्त होता है, ठीक है, विभवांतर जिसको हम क्या करते हैं, वी से प्रदर्शित करते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर एक बल्ब लगाया है ना, एक बल्ब लगाया, तो अभी तक आप लोगों ने देखा होगा कि इस बल्ब को जलाने के लिए इस तरीके से लग रहा था जहां पर मैं वी लिख रही थी, ठीक है। तो ये जो वी विभवांतर हम लोगों को प्राप्त हो रहा था, तो एक्चुअल में वो हो सकता है कि आ, मतलब कोई भी सोर्स हो सकता है। यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, स्रोत के रूप में अगर सेल का इस्तेमाल कर रहे हैं, मान लो कि ये कोई सेल है, ठीक है, तो यहाँ पे सेल से एक्चुअल में पहले तो हमको विद्युत वाहक बल प्राप्त होगा और उस विद्युत वाहक बल के फलस्वरूप, उस विद्युत वाहक बल के कारण कह सकते हैं, उस विद्युत वाहक बल के कारण, जैसे सेल में ये जो जो भी क्रिया हुई, आवेशों को स्थानांतरित करने के लिए जो भी कार्य हुआ, जिसकी वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त होगा, विभवांतर प्राप्त होगा। और इस विभवांतर को जब हम लोग बल्ब के दोनों सिरों के सापेक्ष लगाएंगे तो ये बल्ब में हम लोगों को विद्युत धारा प्रवाहित होकर मिलेगी, जिससे बल्ब जो है वो जल जाएगा। क्या हो जाएगा, बल्ब जो है जल जाएगा। अभी तक केवल आप लोग यही पढ़ रहे थे कि विभवांतर लगाते हैं तो विद्युत धारा प्राप्त होती है, ठीक है। अब ये विभवांतर लगाते हैं तो कैसे लगाते हैं, ये विभवांतर कहाँ से मिलता है हम लोगों को, तो सेल के विद्युत वाहक बल। अगर हम लोग सेल को स्रोत के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहां पे हम लोगों को विभवांतर जो है इस सेल के विद्युत वाहक बल से मिलता है, ठीक है। अब ये जो विभवांतर हम लोगों को मिलेगा किससे, सेल के विद्युत वाहक बल से, ठीक है। तो ये विद्युत वाहक बल का जो है मतलब कि मतलब ये जो है कहना चाहिए कि आदर्श रूप में तो बराबर होगा, आदर्श रूप में कैसे, आइडियली, आदर्श रूप में मतलब कि आइडियली ये बराबर तो होगा, बट एक्चुअल में रियल में ये बराबर नहीं होता। कहने का क्या मतलब है कि ये विद्युत वाहक बल का पूरा पूरा जो है परिवर्तन विभवांतर के रूप में नहीं होता है, कुछ कुछ ऊर्जा जो है इस सेल के अंदर में क्षय होती है। क्या होती है, कुछ ऊर्जा जो है इस सेल के अंदर में क्या होती है, यहाँ पर कुछ ना कुछ ऊर्जा जो है क्षय होती है, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, विभव पतन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विभव पतन, ठीक है, विभव पतन बोलते हैं। और ये विभव पतन जो होता है, जो ऊर्जा क्षय होती है, वो किसके कारण होती है, तो ये होती है आंतरिक प्रतिरोध के कारण। किसके कारण होती है, आंतरिक प्रतिरोध के कारण, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। पर पहले अभी विद्युत वाहक बल को का जो भी थ्योरी है आप लोग लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। जो भी मैंने समझाया ये, ये लिखा हुआ है, डेफिनेशन वगैरह सारी चीजें आप लोगों की लिखी हुई है कि क्या लिखा हुआ है कि परिपथ के दो खुले सिरे, मतलब कि जैसे कि मान लो कि ये बल्ब है, ये क्या है, बल्ब, ये क्या है, इसके परिपथ के दो खुले सिरे हैं। तो इन सिरों के बीच में हम क्या करते हैं, इकाई आवेश को प्रवाहित करने के लिए। देखो अब इकाई आवेश हम लोग क्यों लेते हैं हमेशा, Q बराबर एक, क्योंकि इसी तरीके से कोई भी डेफिनेशन को अभी तक हम लोग बार बार डिफाइन करते आ रहे हैं, एकांक आवेश या इकाई आवेश इसी तरीके से डिफाइन करने के लिए, डेफिनेशन के लिए लिया जाता है। तो इकाई आवेश को प्रवाहित करने के लिए या फिर स्थानांतरित करने के लिए जो कार्य की मात्रा होती है दो बिंदुओं के बीच, किन दो बिंदुओं के बीच में, इन दो बिंदुओं के बीच में, ठीक है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, विद्युत वाहक बल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, विद्युत वाहक बल, जो कि हमको किससे प्राप्त होता है, आ, सेल से प्राप्त होता है, विद्युत सेल से। कहां से प्राप्त होता है, विद्युत सेल से, ठीक। दूसरे शब्दों में क्या बोल सकते हैं कि इकाई धनात्मक आवेश को सेल के अंदर ऋणात्मक से धनात्मक टर्मिनल तक ले जाने के लिए किया गया कार्य विद्युत वाहक बल कहलाता है। जैसे कि सेल के अंदर की बात कर रहे हैं तो मैंने पहले ही बता दिया था आप लोगों को, सेल के अंदर क्या होता है, आवेश जो है वो ऋण से धन में ट्रांसफर होता है, ठीक है, ऋण से धन में प्रवाहित होता है और सेल के बाहर धन से ऋण की तरफ प्रवाहित होता है। आवेशों के प्रवाह से ही हमको विद्युत धारा प्राप्त होती है। तो यहाँ पर जो सेल के अंदर ऋण से धन की तरफ जो प्रवाहित होता है उसको प्रवाहित करने के लिए जो कार्य करना पड़ता है, ठीक है, वही क्या कहलाता है, आपका विद्युत वाहक बल कहलाता है। अगर यहाँ पर मैं इकाई आवेश लूं, इकाई आवेश लूं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो इकाई आवेश को प्रवाहित करने के लिए सेल के अंदर ऋणायन से धनायन में इकाई आवेश को प्रवाहित करने के लिए सेल के अंदर जो किया गया कार्य है वो क्या हो जाएगा आप लोगों का, विद्युत वाहक बल के बराबर हो जाएगा, जो यहाँ पे परिभाषा में आप लोगों को लिखा हुआ है। इस विद्युत वाहक बल को अंग्रेजी में बोलते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या फिर शॉर्टकट में बोलते हैं ईएमएफ। आने वाले चैप्टर में ईएमएफ बहुत ज्यादा इस्तेमाल होगा तो ध्यान रखो, ठीक है। आगे के जो आप लोगों के सिक्स सेवन चैप्टर्स है वहां पे ईएमएफ आपका इस्तेमाल होगा। इसको हम लोग ई अक्षर से प्रदर्शित करते हैं और इसका मात्रक भी क्या होता है, वोल्ट होता है, या फिर वोल्ट के जगह हम लोग इसको ये भी लिख सकते हैं क्या, जूल पर कुलाम, जूल पर कुलाम या फिर वोल्ट, ठीक है। और ऐसे आइडियली ये जो है विभवांतर के बराबर होना चाहिए, पर एक्चुअल में एग्जैक्टली विभवांतर के बराबर होता नहीं है, क्योंकि ऊर्जा का क्षय होता है विद्युत सेल के अंदर, सारे के सारे आवेश तो ट्रांसफर होंगे नहीं, कुछ ना कुछ नुकसान तो होगा ही, है ना। और जाहिर सी बात है पेट्रोल गाड़ी में डलवाते हो तो सारा का सारा पेट्रोल आपको पूरा पूरा माइलेज नहीं देता, कुछ ना कुछ क्षय होता है। अगर मान लो कि पचास का गाड़ी आपका एवरेज दे, देने का है, पर वो देगा कितना, चालीस या पैंतालीस का ही देगा, तो यही फैक्ट है, ठीक है। क्या है, यही फैक्ट है, तो ऐसा ही होता है, ठीक है। सभी को क्लियर है गाइस? ओके ग्रेट, बहुत अच्छी बात। हम्म, तो हम लोगों ने क्या पढ़ लिया, विद्युत वाहक बल पढ़ लिया। अब हम बात करेंगे सेल के आंतरिक प्रतिरोध की। किसकी बात करेंगे? सेल के आंतरिक प्रतिरोध की। तो विद्युत वाहक बल समझ में आ गया, विद्युत सेल में हम लोगों को मिला आवेशों के स्थानांतरण के कारण जो विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, अंदर में ऋण से धन और बाहर में धन से ऋण, ध्यान में रखना है। सेम ऐसे ही चुंबकीय में भी होगा, आगे में जब पढ़ोगे तो। चलो अभी चुंबकीय की बात नहीं करेंगे, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। चलो तो ये बात हो गई। अब यहाँ पे विद्युत वाहक बल हम लोगों को क्या प्राप्त हो रहा है, ये विद्युत वाहक बल हम लोगों को किसी सेल से प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अब इस सेल में मैं क्या कह रही थी, इस सेल में अंदर में क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ ऊर्जा का क्षय हो रहा है। क्या हो रहा है, कुछ ना कुछ ऊर्जा का यहाँ पे क्षय, ठीक है, क्षय, नुकसान हो रहा है पूरा पूरा। कैसे नुकसान हो रहा है, हो रहा है क्या, ये विद्युत वाहक बल मिल कैसे रहा है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, आवेशों को जो है प्रवाहित कर रहे हैं। आवेशों को प्रवाहित करने के लिए हम लोगों को करना क्या पड़ रहा है, कार्य करना पड़ रहा है। ये किया गया कार्य ही क्या कहला रहा है आप लोगों का, विद्युत वाहक बल कहला रहा है, जो कि डब्ल्यू बटे क्यू के बराबर है, ठीक है। अब जब हम लोग ये कार्य कर रहे हैं तो होगा क्या भाई, अब जाहिर सी बात है कोई भी मेहनत करेगा तो जैसे आप पढ़ाई भी करते हो तो हंड्रेड परसेंट समझ में नहीं आता है, पाँच परसेंट दस परसेंट रह ही जाता है कितना भी पढ़ाई कर लो, ठीक है। तो यही क्या है, नुकसान है। तो ये किसकी वजह से हो रहा है, यहाँ पर जो ऊर्जा का क्षय हो रहा है, ठीक है, जो नुकसान हो रहा है, मतलब कि पूरा पूरा जो है आवेश आपका प्रवाहित नहीं हो पा रहा है, कुछ नुकसान जो हो रहा है वो हो रहा है इसके आंतरिक प्रतिरोध की वजह से। मतलब कि यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, आवेशों को प्रवाहित करने के लिए कार्य कर रहे हैं, जिसकी वजह से विद्युत वाहक बल प्राप्त होता है, और इस विद्युत वाहक बल की वजह से विभवांतर प्राप्त होगा, और विभवांतर की वजह से हम लोगों को क्या मिलेगी, बाहर सेल के बाहर धन से ऋण टर्मिनल पे धनायन से ऋणायन की तरफ विद्युत धारा प्राप्त होगी, ठीक है, विद्युत धारा प्राप्त होगी, ठीक है। पर यहाँ पर, यहाँ पे जब हम लोग क्या करें, आवेश को प्रवाहित कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ क्या आ रही है, बाधा आ रही है, ठीक है। इस बाधा की वजह से ही क्या हो रहा है, ऊर्जा का क्षय हो रहा है या फिर नुकसान हो रहा है कुछ। ये बाधा ही क्या कहलाती है, आंतरिक प्रतिरोध कहलाती है। इस आंतरिक प्रतिरोध को हम लोग क्या करते हैं, स्मॉल are से प्रदर्शित करते हैं। बहुत ही छोटा सा वैल्यू होता है, जैसे कि आप लोगों ने पहले ही इसके पहले पढ़ा कि प्राथमिक प्राथमिक सेल के लिए आंतरिक प्रतिरोध का मान जो होता है एक से दो ओम होता है। क्या होता है, एक से दो ओम। और द्वितीयक सेल में तो और भी कम होता है। द्वितीयक सेल में आंतरिक प्रतिरोध का जो मान का रेंज होता है वो होता है दशमलव एक से दशमलव नौ ओम के बीच, मतलब कि बहुत ही छोटा आंतरिक प्रतिरोध होता है।
तो जब बहुत बड़े विद्युत परिपथ का हम लोग कैलकुलेशन करते हैं तो वहां पर हम इस आंतरिक प्रतिरोध को नेग्लेक्ट भी कर देते हैं, पर छोटे-छोटे विद्युत परिपथ के लिए हम लोगों को इस चीज को कंसिडर करना पड़ता है। पर समझना तो हर चीज को है, पढ़ना तो हर चीज को है, है कि नहीं? तो इसलिए हम लोगों को यहाँ पे क्या करना पड़ता है, आंतरिक प्रतिरोध के बारे में पढ़ना ही पड़ता है, ठीक है। क्लियर है? रुकावट। अब जैसे कि यहाँ पे जो ऊर्जा का क्षय होगा सेल के भीतर, ये किस रूप में होगा इसको भी जान लो। यहाँ पे समझ जाओ कि ये जो ऊर्जा का क्षय या नुकसान होता है ये उष्मा के रूप में होता है। कोई भी आपका इक्विपमेंट है, जैसे मोबाइल को चार्ज करते हो तो होता क्या है, मोबाइल गर्म हो जाता है। कोई भी इक्विपमेंट यूज करते हो तो ज्यादा देर इस्तेमाल करने से वो क्या हो जाता है, गर्म हो जाता है। तो ये जो है यहाँ पर उष्मा का क्षय, सॉरी ऊर्जा का क्षय किस रूप में होता है, ऊर्जा का क्षय उष्मा के रूप में होता है। और सेल भी क्या होता है, गर्म, सेल मतलब कि गर्म हो जाता है, नुकसान होता है, तो इस वजह से, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का क्या, आंतरिक प्रतिरोध। अब इसकी थ्योरी आप लोग लिख सकते हो, डायग्राम आप लोगों को बिल्कुल बनाना ही है यहाँ पे आंतरिक प्रतिरोध का, ठीक है। आ, इसकी थ्योरी मैं आप लोगों को बता देती हूँ, वेट अ सेकेंड, आप लोग बिल्कुल नोट कर सकते हो, ये लिख सकते हो आप लोग, जो भी मैंने आप लोगों को बताया इस चीज को आप लोगों को लिखना है, ठीक है। लिख लोगे? चलो मैं एक बार आप लोगों को बोल के बता देती हूँ, लिखवा देती हूँ, आप लोग लिख सकते हो, नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। देखो ईएमएफ के बारे में तो आप लोगों ने लिख लिया है, ठीक है, पर आंतरिक प्रतिरोध के बारे में आप लोग लिख लो कि सेल के अंदर विद्युत अपघट्य द्वारा, सेल के अंदर, इस सेल के अंदर क्या होता है, विद्युत अपघट्य के द्वारा धारा के प्रवाह में जो रुकावट डाली जाती है, क्या धारा के प्रवाह में जो यहाँ पे लिख देख देखियो, धारा के प्रवाह में जो रुकावट डाली जाती है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। सेल के आंतरिक प्रतिरोध के कारण सेल द्वारा दी गई ऊर्जा का कुछ भाग सेल के भीतर क्या हो जाता है, उष्मा के रूप में व्यय हो जाता है, और जिससे इसके इलेक्ट्रोड के विभवांतर और सेल के विद्युत वाहक बल क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। जैसे इसके पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया कि यहाँ पे विद्युत वाहक बल के कारण हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, विभवांतर प्राप्त होता है, पर ये पूरा पूरा विभवांतर हम लोगों को यहाँ पे विद्युत वाहक बल के बराबर नहीं मिलता है, क्योंकि यहाँ पर इसमें आंतरिक प्रतिरोध मौजूद होने के कारण क्या हो जाता है, कुछ उष्मा के रूप में ऊर्जा जो है वो क्षय हो जाती है, जिससे ये हम लोगों को थोड़ा कम मिलता है, ठीक है, थोड़ा कम मिलता है। इसका रिलेशन अभी हम लोग देखेंगे कि क्या फॉर्मूला मिलेगा, पर ये तो है कि विद्युत वाहक बल से थोड़ा कम मिलेगा आपका विभवांतर, ठीक है, पूरा पूरा नहीं मिलेगा, थोड़ा कम मिलेगा।
अब हम लोगों को चार कारक देखने हैं कि आंतरिक प्रतिरोध का मान चार कारक पर निर्भर करता है, किस पर किस पर निर्भर करता है, ये हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। आंतरिक प्रतिरोध किस कर किस कर निर्भर करता है, वो चार कारक हम लोग लिख रहे हैं, ठीक है। आ, लिख लो, मैं बोल रही हूं आप लोगों को नोट करना है कि आंतरिक प्रतिरोध आ, चार कारक पर निर्भर करते हैं, ठीक है। उसमें से जो पहला कारक है आप लोगों का वो है जो हम लोगों ने दो इलेक्ट्रोड लिए थे, ठीक है। तो दोनों इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी, सेल का डायग्राम बनाए थे वहां पर आप ध्यान करो, दोनों इलेक्ट्रोड के जो बीच की दूरी, ठीक है, तो ये इस पर भी निर्भर करती है आपका जो आंतरिक प्रतिरोध का मान है। तो कैसे निर्भर करती है कि अगर सेल, ये मतलब कि जो हमारा ये जो विद्युत सेल है, ठीक है, इसमें जो हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इलेक्ट्रोड रख रहे हैं, ठीक। अब मान लो कि इन इलेक्ट्रोड के बीच की जो दूरी है डी ले लेती हूँ, ठीक है, अगर दूरी अधिक होगी, ठीक है, तो आंतरिक प्रतिरोध का मान क्या होता है, बढ़ता है। लिख सकते हो शब्दों में, दोनों इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी पर निर्भर करता है, पहला कारक है। अगर दोनों इलेक्ट्रोड के बीच की दूरी अधिक होगी तो आंतरिक प्रतिरोध का मान बढ़ता है, ठीक है, लिखना है आप लोगों को। सेकंड कारक है, सेकंड कारक है आप लोगों का अपघट्य में डूबे हुए इलेक्ट्रोड के डूबे हुए भाग का क्षेत्रफल, ठीक है, कि इसमें जो है कितना भाग इसमें डूबा हुआ है, ये जो है डूबा हुआ है, डूबे हुए भाग का क्षेत्रफल, ठीक है, यहाँ पे लिख लो आप लोग, अपघट्य में इलेक्ट्रोडों के डूबे हुए भाग का क्षेत्रफल, ये दूसरा कारक है आपका, दूसरा कारक है जिस पर आंतरिक प्रतिरोध निर्भर करता है, ठीक है। तो होगा क्या, जैसे जैसे यहाँ पर क्षेत्रफल बढ़ेगा तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होता है, जैसे जैसे सेल क्षेत्रफल बढ़ता है सेल का आंतरिक प्रतिरोध घटता है। क्या होता है, सेल का आंतरिक प्रतिरोध घटता है। नोट कर लो फटाफट से, क्विकली नोट कर लो जल्दी से एकदम। भाई थोड़ा बने रहना है क्लास में, थोड़ा सा पांच मिनट, पांच मिनट दस मिनट और खींचेंगे हम क्लास को, ज्यादा से ज्यादा कवर कर लेते हैं टॉपिक। आंतरिक प्रतिरोध के बाद हम लोगों को विद्युत वाहक बल और विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध में संबंध पढ़ना है, ठीक है। लिख लिया, दो हो गया यहाँ पर। तीसरा कारक आप लोगों का है, तीसरा कारक है विद्युत अपघट्य की सांद्रता। सांद्रता का मतलब आप लोगों को समझ में आता होगा, अब ये एक्सप्लेन नहीं करूंगी, आप लोग सब केमिस्ट्री भी पढ़ रहे हो फिजिक्स के साथ साथ। विद्युत अपघट्य की सांद्रता पर निर्भर करता है, सांद्रता बढ़ती है तो क्या होता है, सांद्रता के बढ़ने के साथ साथ आंतरिक प्रतिरोध घटता है, नहीं सॉरी, सांद्रता बढ़ने के साथ साथ सांद्रता पर निर्भर करता है। सांद्रता बढ़ती है तो आप लोगों का आंतरिक प्रतिरोध भी क्या होता है, बढ़ता है। तीसरा कारक है ये, बिल्कुल आप लोगों को जस्ट ये ध्यान में रखना है, हो सकता है कि पूछे, वैसे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है मेरे ख्याल से, पर फिर भी चलो मैं बता देती हूँ। विद्युत अपघट्य के ताप पर निर्भर करता है, ठीक है। अगर हम लोग क्या करें, विद्युत अपघट्य का तापमान अगर हम लोग बढ़ाते हैं तो जो सेल का आंतरिक प्रतिरोध है वो क्या होता है, तापमान बढ़ाने से घटता है। मतलब कि जैसे ही हम लोग विद्युत सेल का तापमान बढ़ाएंगे तो हम लोगों को ज्यादा विद्युत धारा प्राप्त होगी, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, आंतरिक प्रतिरोध घटेगा तो सॉरी ज्यादा विभवांतर प्राप्त होगा, ज्यादा विभवांतर प्राप्त होगा मतलब कि ज्यादा विद्युत धारा भी प्राप्त होगी, क्योंकि विभवांतर समानुपाती होता है किसके, विद्युत धारा के, इस वजह से, ठीक है। तो चार कारक मैंने लिखा दिए। अब हम आ जाते हैं तीनों के संबंध में। विद्युत वाहक बल पढ़ा हम लोगों ने, विभवांतर पढ़ा, आंतरिक प्रतिरोध। विभवांतर तो पहले पढ़ चुके हैं सेकंड चैप्टर में, और आंतरिक प्रतिरोध, तो तीन चीजें हम लोगों ने पढ़ी है, ठीक। अब इनका जो रिलेशन है, तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया कि विद्युत वाहक बल के वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, टर्मिनल के सिरों पर, है ना, टर्मिनल के सिरों पर विभवांतर प्राप्त होता है, पर पूरा प्राप्त नहीं होता है। आंतरिक प्रतिरोध की वजह से क्या होता है, ऊर्जा का क्षय होता है, किसके रूप में, ऊष्मा के रूप में, ऊष्मा के रूप में, ठीक है। इस ऊर्जा के क्षय को हम लोगों ने क्या नाम दिया था, विभव पतन। क्या नाम दिया था, विभव पतन। मतलब पूरा पूरा विभव ना, विभवांतर ना मिलकर के कुछ पतन हो जाता है, कुछ जो है नुकसान हो जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नुकसान को विभव पतन बोलते हैं, ठीक। तो जब यहाँ पे विभव पतन होता है, ठीक है, तो इस विभव पतन के वजह से आप लोगों को जो ये आ, मतलब कि कमी मिलती है किसमें, विद्युत वाहक बल में कमी मिलती है, और ये जो है कमी जो है मतलब कि विभव पतन और विभवांतर दोनों को मिला के आपका क्या होगा, विद्युत वाहक बल होगा। मतलब कि यहाँ पे विद्युत वाहक बल में थोड़ी कमी होती है, जिसकी वजह से आप लोगों को यहाँ पर कम होके विभवांतर मिलता है, और ये विभव पतन बराबर आपका क्या होगा, अगर मैं इधर कर दूं, हाँ, ये ई माइनस we हो जाएगा। इसको हम लोग समझेंगे, विभव पतन को हम लोग समझेंगे अभी आ, स, स, परिपथ के माध्यम से समझेंगे, ठीक है। समझ में आया कि हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं यहाँ पर, ये संबंध क्यों पढ़ रहे हैं? तो सबसे बेटर है कि हम लोग यहाँ पर डायग्राम में आ जाते हैं कि यहाँ पे डायग्राम, ठीक है, हम बना लेते हैं, यहाँ पे डायग्राम बना लेते हैं। ये डायग्राम हम फटाफट बना लेते हैं। सबसे पहले ये हमारा विद्युत वाहक बल, ये जो सेल है हमारा जिससे विद्युत वाहक बल प्राप्त हो रहा है, इसका हमारा आंतरिक प्रतिरोध है क्या, स्मॉल are, ठीक है। ये आपका क्या है, ये पूरा आपका है सेल, ये पूरा आपका है क्या, सेल।
ठीक, अब यहाँ पर ये हो गया। अब है क्या, मान लो कि यहाँ पर मैंने कुछ लगाया है बल्ब वगैरह जिसका प्रतिरोध है क्या, आर। यहाँ पर मैंने एक स्विच लगाया है, कुंजी जिसको बोलते हैं, बटन को ऑन करेंगे तो परिपथ में धारा बहेगी, नहीं ऑन करेंगे तो क्या होगा, नहीं ऑन करेंगे तो कोई धारा बहेगी नहीं। अब इनके सापेक्ष क्या होगा, विभवांतर होगा, ठीक है, तभी तो होगा। ये विभवांतर मैं जोड़ दे रही हूँ, हालांकि यहाँ पर ये क्या है आप लोगों का विभवांतर जो है हम लोग वोल्ट मीटर से जो है कैलकु-, मेजर करते हैं कितना विभवांतर होगा। यहाँ पे क्या है, विभवांतर, ठीक है। ये सेल है, सेल का ये टर्मिनल है आपका, ये इसको धन टर्मिनल, इसको ऋण लिख देती हूँ, ठीक है। अब यहाँ से लग रहा है ना, ये धन और ये ऋण, तो ये धन है, इसका मतलब यहाँ पर क्या होगा, ये धन है मतलब विद्युत धारा की जो दिशा है वो ऐसे होगी विद्युत धारा की, है ना। ये ब्रांच नहीं है, ये सापेक्ष में विभवांतर हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि कितना विभवांतर लगेगा इस सेल से, ठीक है। तो इस तरीके से विद्युत धारा प्रवाहित होगी, इस आर में विद्युत धारा की दिशा इस तरीके से होगी। कब होगी विद्युत धारा प्रवाहित, जैसे ही हम लोग क्या करेंगे, इस कुंजी को, इस कुंजी को हम लोग क्या करेंगे, ऑन करेंगे, ठीक है, बटन को चालू करेंगे, कुंजी को ऑन करेंगे, कुंजी को दबाएंगे, तो क्या होगी, इस सेल से धनात्मक सिरे से ऋणात्मक सिरे की तरफ यहाँ पर क्या होगी, धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। तो जब धारा प्रवाहित होगी तो यहाँ पर से जो धारा प्रवाहित होगी, आई धारा, इस बल्ब है मान लो या कोई भी इक्विपमेंट हम लगाएंगे जिसका प्रतिरोध हम लोग आर यहाँ पे लिया है, तो इसमें से क्या होगी, आर धारा मतलब आई धारा प्रवाहित होगी, ठीक है। तो हो क्या रहा है यहाँ पे, जब आई धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है, तो यहाँ पर जो वोल्ट मीटर का पाठ्यांक जो है, यहाँ पे जो हम लोगों को वोल्ट मीटर का पाठ्यांक जो मिल रहा है, ये वोल्ट मीटर का पाठ्यांक हम लोगों को विद्युत वाहक बल की तुलना में थोड़ा सा कम मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, विभव पतन हो रहा है। जो बात मैं बोल रही हूँ उसको लिखते जाओ, सारी चीजें बोर्ड पे लिख के नहीं बता सकती तो बहुत सारी चीजें सुन के लिखना पड़ेगा आप लोगों को। जब ये जो विभव पतन हो रहा है वो क्या हो रहा है, विद्युत वाहक बल में कुछ कम होके हम लोगों को क्या मिल रहा है, विभवांतर जो मिल रहा है उसके बराबर हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आ, ये जो विभवांतर है V बराबर हमारे पास क्या होगा, I R होगा, क्योंकि I धारा प्रवाहित हो रही है R प्रतिरोध से, तो ओम के नियम से हमारा हो जाएगा V बराबर I R, ठीक है। और यहाँ पर जो बहने वाली धारा है, यहाँ पर जो बहने वाली धारा है I बराबर ये क्या हो जाएगी, E बटे R plus small r। ये R plus small r क्यों हुआ, क्योंकि हमारा यहाँ पर जो कुल प्रतिरोध है इस परिपथ में, कुल प्रतिरोध एक तो जो है कैपिटल आर प्रतिरोध है और दूसरा जो है क्या है, आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are, ठीक है। तो इस वजह से हम लोगों को जो विद्युत धारा हो गई E बटे आर प्लस आर हो गई, ठीक। अब क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर E बटे आर प्लस आर, यहां से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, विद्युत वाहक बल E बराबर मिल जाएगा I capital R I into capital R plus small R, ये मिल जाएगा, ठीक। अब जब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो विद्युत वाहक बल है ये जो हम लोगों को मिला, क्या मिला, E बराबर I capital R plus small R, है ना। यहाँ से हम क्या करेंगे, ये कैपिटल I और कैपिटल आर का गुणा करेंगे और ये स्मॉल are के साथ भी आई का गुणा करेंगे, क्योंकि धारा जो है वो हमारे आंतरिक प्रतिरोध से भी प्रवाहित होगी, ठीक। तो ये हो गया हमारा ई, ठीक है। अब यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, आ, V बराबर I R हम लोगों को ओम के नियम से पहले से पता ही है, ठीक है, ओम के नियम से हम लोगों को पहले से पता है। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसकी जगह में ये वाली वैल्यू को यहाँ पे रख सकते हैं, तो ये E बराबर क्या हो जाएगा, V प्लस आई आर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो I R है ये वाला, यही क्या है आप लोगों का, ये V विभव पतन है आप लोगों का, जो आंतरिक प्रतिरोध के सापेक्ष विद्युत धारा का क्या हो रहा है, यहाँ पे जो नुकसान हो रहा है वो आप लोगों का विभव पतन यहाँ पे कहलाएगा, जिसको हम लोग अगर यहाँ पर चाहे तो इसको लिख सकते हैं क्या, capital V plus small V, विभव पतन, जो मैंने ऑलरेडी आपको पहले भी लिख के बताया था, पर यहाँ पे डिराइव कर दिया मैंने, ठीक है। इसको आप बाजू में लिख लो, यहाँ पे बाजू में लिखोगे तो क्या हो जाएगा, ये विभव पतन बराबर विद्युत वाहक बल माइनस जो विभवांतर हम लोगों को प्राप्त हो रहा है वो, और यहाँ पर अगर इनकी जगह में हम लोग इनका मान रख, इसका मान रख दे तो ये जो क्या हो जाएगा, I R आंतरिक प्रतिरोध बराबर ई माइनस we, ठीक है। अब आई को मैं नहीं, सॉरी are को मैं एक तरफ कर देती हूँ, क्योंकि हम लोग आंतरिक प्रतिरोध यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। ई माइनस वी बटे क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा, ठीक। और यहाँ से हम लोगों को ऑलरेडी पता है, यहाँ से क्या पता है हम लोगों को, आई बराबर वी बटे आर लिख सकते हैं हम लोग, लिख सकते हैं यस या नो लिख सकते हैं ना, हाँ। तो यहाँ पे क्या करूंगी, आई के जगह मैं लिख दूंगी ई माइनस वी बटे V by R, capital R, ठीक है। अब ये कैपिटल आर जो है इधर ट्रांसफर हो जाएगा ऊपर, और ये हो जाएगा क्या, ई माइनस वी बटे वी। अब क्या करूंगी, इनको मैं दोनों में जो है ई और वी दोनों में क्या अलग अलग सेपरेट करके भाग दे दूंगी, तो हो क्या जाएगा यहाँ पे स्मॉल are बराबर कैपिटल आर, और ये हो जाएगा क्या ई बटे वी, और ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। ये आ जाएगा आप लोगों का आंतरिक प्रतिरोध का सूत्र। फिर से लिख देती हूँ यहाँ पे, आर बराबर कैपिटल आर ई बटे वी माइनस एक। ये क्या है आप लोगों का आंतरिक प्रतिरोध का सूत्र है, और ये संबंध बताता है आपका किसमें किसमें, विद्युत वाहक बल, विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध के बीच का संबंध आप लोगों को यहाँ पे जो है बताता है ये सूत्र। क्लियर है सभी को? तो सारी चीजें लगभग आज हम लोगों ने कवर कर ली है। मैंने आप लोगों को बिल्कुल आंतरिक प्रतिरोध का सूत्र भी आप लोगों को बता दिया है, सारी चीजें मैंने आप लोगों को बता दी है। एक बार जल्दी से आप लोग देख सकते हो, रिवाइज कर सकते हो फटाफट से, ठीक है। न्यूमेरिकल्स मैंने जो बताया था उसको प्लीज एक दो बार आप रिवाइज कर लेना। यहाँ से हम लोगों का विद्युत सेल शुरू हुआ था, ठीक, कोई चीज रह गया होगा तो दोबारा देख लेना वीडियो को और ये सूत्र जरूर याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलो तो गाइस आज की क्लास में बस इतना ही है। जो बच्चे कुछ पूछना चाहते हैं डाउट तो बिल्कुल कमेंट्स के माध्यम से आप लोग पूछ सकते हो, जो भी डाउट पूछना है। और जितने भी नए बच्चे आए थे या जो बच्चे अभी तक के टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन नहीं किए हैं तो बिल्कुल आप लोग मेरे को इंस्टा आईडी और मेल आईडी में मेरे को कांटेक्ट करके टेलीग्राम चैनल की लिंक ले सकते हो और टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन कर सकते हो। जो होमवर्क देती हूँ उसको सॉल्व करके आप मेरे को शेयर भी कर सकते हो यहाँ पर, ताकि मैं वो चेक कर पाऊँ। ठीक है, तो बिल्कुल आप लोगों को मेरे से कनेक्टेड रहना है, जुड़े रहना है और मिलते हैं हम अगली क्लास में हमारे अगले टॉपिक के साथ, सेलों के संयोजन के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।